हेलो एंड welcome प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है JEE Wallah के इस इनक्रेडिबल चैनल पे। जैसा कि आप जानते हैं माइंड मैप सीरीज चल रही है, तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक बहुत ही ज्यादा important topic that is chemical bonding लेकर के आया हूं आपके सामने। मेरा नाम है शिवम मिश्रा, प्यार से लोग मुझे एसएम सर के नाम से भी जानते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे सर? chemical bonding पूरा खत्म करेंगे बहुत ही शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में, एक क्विक रिवीजन टाइप से इस चैप्टर को हम देखने वाले हैं। सबसे पहले टॉपिक्स टू बी कवर्ड की बात कर लेते हैं। देखो chemical bonding में इतने टॉपिक होते हैं कि सारा टॉपिक लिखने में ही मुझे तीन पेज लग जाते हैं, तो इसी के लिए मैंने मिला मिला के दो दो टॉपिक का एक एक ऐसे बना लिया कि सबसे पहले ऑक्टेट रूल और फॉर्मल चार्ज के बारे में पढ़ेंगे, जो कि बहुत ही ईजी होता है सर, ईजियर पार्ट है इस चैप्टर का। इसके बाद हम वीबीटी, ओवरलैपिंग हाइब्रिडाइजेशन इनको कवर करेंगे। फिर हम पढ़ेंगे वीएसईपीआर और मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। फिर हम बैक बॉन्डिंग, ब्रिज बॉन्डिंग करेंगे। फिर हम डाइपोल मोमेंट और मिसलेनियस कई सारे टॉपिक, बाकी जो छोटे मोटे हैं उनको मिसलेनियस में रख दिया। उसके बाद फिर हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पढ़ेंगे और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पढ़ने के बाद हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमारा आज का आखिरी टॉपिक होगा और चैप्टर यहीं पे समाप्त हो जाएगा। हम हर टॉपिक के साथ कोशिश करेंगे कि एक आधा JEE Main के पीवाईक्यू भी हम साथ-साथ करते चले कि आपको समझ आए सवाल किस तरीके से पूछा जा रहा है। और हम ये भी कोशिश करेंगे ये जो माइंड मैप का माइंड है ना, जाते जाते इसमें थोड़ी सी बॉडी बढ़ जाए, है ना। अभी तो मान लो इसकी बॉडी है नहीं, जाते जाते तक इसमें थोड़ी बॉडी बढ़ जाए। और साथ ही साथ ये अभी कितना वजन उठा रहा है, इस पे वजन भी लिख देते हैं। मान लो अभी इस पे एक ये जो है ये दो केजी का है और ये दस केजी का है। तो जब हम माइंड मैप सीरीज खत्म कर रहे होंगे, आज की नहीं मतलब सारी, तो आ, ये माइंड आपका बारह केजी इधर और बारह केजी इधर है ना। कितने केजी हो गए सर बताइए कमेंट बॉक्स में। चौबीस केजी नहीं, कम से कम एक सौ चौबीस केजी का वजन उठाना चाहिए, तब काम होगा, तब माइंड मैप सीरीज का असली सक्सेस मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक एक करके हम शॉर्ट फॉर्म में छोटे छोटे टॉपिक्स देखेंगे। जैसे सबसे पहले आते हैं ऑक्टेट रूल। ऑक्टेट रूल की हम बात करें तो ऑक्टेट रूल बेस्ड होता है किस पे सर? आप देखेंगे it is based on the stability of noble gases. Noble gases की स्टेबिलिटी पे ऑक्टेट रूल बेस्ड है। तो ऑक्टेट रूल एक नियम आया कि कंपाउंड क्यों बनते हैं, कोई भी एलिमेंट कंपाउंड क्यों बनाता है। तो लोगों ने बोला देखो भैया नोबल गैसेस स्टेबल होते हैं, हाँ होते हैं, तो एलिमेंट भी स्टेबल होना चाहेगा, होना चाहेगा, तो नोबल गैस बनना चाहेगा, बनना चाहेगा। और नोबल गैस बनने के लिए उसको इलेक्ट्रॉन लेना देना या कई सारी चीजें करनी पड़ेगी। उसमें से एक तरीका होगा बॉन्ड फॉर्मेशन का, और वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन करना चाहेगा। लेकिन ये रूल बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसके कुछ लिमिटेशंस, कुछ ड्रॉबैक्स हैं। दो ड्रॉबैक यहां पे लिखे हुए हैं, जैसे कि कुछ कंपाउंड होते हैं जिनको हम कहते हैं हाइपोवेलेंट कंपाउंड। हाइपोवेलेंट कंपाउंड कैसे कंपाउंड होते हैं? ऐसे कंपाउंड जिनके आउटर मोस्ट शेल में या वैलेंस शेल में सेंट्रल एटम के पास टोटल आठ इलेक्ट्रॉन भी ना पूरा हो, तो लेस देन एट इलेक्ट्रॉन जिनके पास हुए उन कंपाउंड्स को हम हाइपोवेलेंट कंपाउंड बोलेंगे। अगर हाइपोवेलेंट टाइप का कोई भी कंपाउंड एग्जिस्ट करता है, जैसे एग्जांपल ले लो आप देखेंगे बी सी एल थ्री ये एग्जिस्ट करता है सर, है ना। तो इसका मतलब है कि ऑक्टेट रूल तो काम नहीं करता है सर, केवल ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए तो बॉन्डिंग नहीं होती, there must be something else. साथ ही साथ अगर हम बात करें तो हाइपरवेलेंट कंपाउंड्स भी होते हैं। हाइपरवेलेंट कंपाउंड क्या होते हैं सर? जिनके पास आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो। अगर किसी सेंट्रल एटम पे आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, मतलब again it is violating octet rule. और ऐसे कंपाउंड भी स्टेबल पाए गए, जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें तो P C L five, example के लिए अगर हम बात करें तो आपका <clears throat> एस एफ सिक्स एटसेट्रा, ये सब ऑक्टेट को एक्सपैंड करते हैं सर, एक्सपैंडेड ऑक्टेट का केस है, वो सभी हाइपोवेलेंट का केस है सर, ऑक्टेट पूरा भी नहीं होता, इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट एक तरीके से हो गए, तो ये लिमिटेशन है। क्या और भी लिमिटेशन है सर? तो मैं आपको एक पॉइंट और के साथ छोड़ते जा रहा हूं इस टॉपिक को, फिर हम आगे चलेंगे। सुनिए ध्यान से सर, आपने नोबल गैस की बात सुनी? हाँ सर, नोबल गैस कैसे है? स्टेबल है। लेकिन सर नोबल गैस भी तो कंपाउंड बनाते हैं। अगर आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो और पी ब्लॉक पढ़ रखा है तो उसमें जेनॉन के कितने सारे फ्लोराइड और ऑक्साइड्स और ऑक्सीफ्लोराइड्स आपने देखे होंगे, मतलब ऑक्सीजन और फ्लोराइड के साथ कंपाउंड। यस सर, देखा तो है। जिसने chemical bonding पढ़ रखी होगी इलेवेंथ में, उसने स्ट्रक्चर अगर बनाया होगा तो उसने भी देखा होगा कि यस सर जेनॉन के भी कंपाउंड होते हैं। हम बात ही कर रहे थे कि नोबल गैसेस ही स्टेबल होते हैं, लेकिन नोबल गैस खुद कंपाउंड बना रहा है। इसका मतलब ऑक्टेट रूल एक पहला कदम था chemical bonding को एक्सप्लेन करने का। ठीक है सर, हम हर बार पहले कदम पे सफल नहीं होते। आपने भी जब पहली चढ़ाई चालू की होगी जेई के लिए तो आपको बहुत डर लगा होगा, परेशान हो गए, या अभी भी बहुत परेशान रहे होंगे, या बहुत सारे अभी भी परेशान होंगे सर, कोई बात नहीं सर। आखिरी कदम आप कहां रखते हो वो मैटर करता है, शुरुआत आपने कैसी की सब भूल जाते हैं लोग। चलिए आगे आते हैं। फॉर्मल चार्ज की अगर हम बात करें, फॉर्मल चार्ज क्या होता है सर? तो हम किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर, किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर हम कंपाउंड पे वो चार्ज निकालते हैं। किसी मॉलिक्यूल के अंदर किसी एटम पर, है ना, किसी एटम या किसी एलिमेंट पर वो चार्ज जो ये बता के दे कि इसके पास जितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए थे उतने हैं या उससे कम है या उससे ज्यादा है। और फॉर्मल चार्ज निकालने का बहुत ही सीधा बहुत ही सिंपल तरीका क्या है सर? बहुत सीधा बहुत सिंपल तरीका है, ये फॉर्मूला है फॉर्मल चार्ज निकालने का, that is formal charge is equals to TVE, बोले तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, जो कि हर एलिमेंट पे फिक्स होता है सर। जैसे अगर मैं बात करूं नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के पास टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच होगा किसी भी केस में। तुम किसी भी दिन उठो, संडे उठो तो भी पांच, मंडे उठो तो भी पांच, सैटरडे को उठो तो भी पांच, कोई फर्क नहीं पड़ता सर इससे, है ना। तो इसके पास टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन हर एलिमेंट के पास फिक्स है। तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन में से हम माइनस करेंगे number of non bonding electron. Non bonding electron क्या होता है सर? ऐसे इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। तो नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन या नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और फिर इसमें फिर इसमें हम क्या करेंगे, फिर हम इसमें माइनस करेंगे bonding electron by two, number of bonded electron by two. B का मतलब है बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन। जैसे कि एग्जांपल लेकर के इसको समझ लेते हैं। मान लो ये ओजोन मॉलिक्यूल है, मान लो ये ओजोन मॉलिक्यूल है, ओजोन मॉलिक्यूल के हर एक ऑक्सीजन पे आपको क्या निकालना है सर, फॉर्मल चार्ज निकालना है। तो हम सिंपल सा एक काम करेंगे, सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे। स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा सर, तो ये बेंट शेप का होगा, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और इधर से कोऑर्डिनेट बॉन्ड ऑक्सीजन। फिर इसके बाद अगर हम बात करें इसके पास कितने लोन पेयर हैं, एक दो, मतलब टोटल चार इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे। इस ऑक्सीजन के, के दो इलेक्ट्रॉन इधर और दो इलेक्ट्रॉन इधर चले गए। इस ऑक्सीजन के पास एक दो तीन चार पांच छह इलेक्ट्रॉन है। इस पे अगर हमें फॉर्मल चार्ज निकालना है, इस पे अगर हमें फॉर्मल चार्ज निकालना है तो फॉर्मल चार्ज निकालने का सिंपल सा हमारे पास फॉर्मूला होता है, हर एक ऑक्सीजन पे निकालना होगा। तो इसको ऑक्सीजन नंबर वन बोल दिया, इसको ऑक्सीजन नंबर टू बोल दिया। ओहो ये तो जो नहीं, ऑक्सीजन कहाँ है सर, ये ऑक्सीजन नंबर टू हो गया, ये ऑक्सीजन नंबर थ्री हो गया। सबसे पहले formal charge on oxygen number one अगर आप निकालोगे तो ये कैसे निकालोगे, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन। इसके लिए आपको स्ट्रक्चर देखने की आवश्यकता नहीं है, मॉलिक्यूल देखने की जरूरत नहीं है। ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह ही होता है, तो आप बोलोगे छह minus number of non bonding electron. Non bonding electron कितने हैं सर, एक दो तीन चार पांच छह, minus number of bonding electron जो कि है एक दो बटे दो, तो ये टोटल कितना आ गया सर, ये टोटल आ गया माइनस वन। फिर अगर हमसे कोई पूछे formal charge on oxygen number two ये कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर इस पे, इसके पास भी टोटल बैलेंस इलेक्ट्रॉन छह है, फिर नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन जो कि एक दो माइनस दो minus number of bonded electron, ये कितने हैं सर, एक दो तीन चार पांच छह, तो छह बाई दो ये कितना आ गया सर, तो आप बोलेंगे six minus five that is plus one. और इस ऑक्सीजन की बात करें formal charge on oxygen number three, तो formal charge on oxygen number three आप क्या बताएंगे, तो आप बोलेंगे ओके सर इसको भी बता देंगे, कोनो दिक्कत नहीं है। कैसे, ध्यान से देखो, इस ऑक्सीजन की बात करें टोटल छह इलेक्ट्रॉन होगा नॉर्मल कंडीशन में। अभी इसके पास बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन एक दो तीन चार है, तो फोर माइनस, अच्छा बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को तो नहीं, पहले नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन लिख लेते हैं, वो है चार minus number of bonded electron भी चार है, इसको टू से डिवाइड करेंगे और टोटल आ गया जीरो, मतलब इस पे फॉर्मल चार्ज जीरो है। अब मैं आपको एक मजेदार चीज दे देता हूं जिसका नाम है आरबीआई। आरबीआई क्या है सर? आरबीआई कुछ टेक्निक्स है जिससे आप बड़े-बड़े सवालों को चुटकियों में सॉल्व कर सकते हो। सुनिए ध्यान से, कभी भी अगर आपको स्ट्रक्चर पता है और आप स्ट्रक्चर में देख रहे हो आपके पास कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, कैसा बॉन्ड है सर? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो याद रखना कोऑर्डिनेट बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला एक एटम होता है, एक्सेप्ट करने वाला एक एटम। तो जो डोनर एटम होगा, जो डोनर होगा, डोनर पे हमेशा, जैसे यहां पे ये बीच वाले ऑक्सीजन ने दिया ना, इस पे हमेशा प्लस वन का फॉर्मल चार्ज चढ़ा दो। जो एक्सेप्टर एटम होगा उस पे हमेशा माइनस वन का फॉर्मल चार्ज चढ़ा दो। कितने का? माइनस वन का। इस तरीके से आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो फॉर्मल चार्ज के बाद आगे बढ़ते हैं सर अगले टॉपिक पे।
इसके बाद अगर हम देखें, इसके बाद अगर हम देखें तो फिर वही टॉपिक है हमारे पास, that is coordinate bond. Coordinate bond क्या होता है सर? एक ऐसा बॉन्ड, एक ऐसा बॉन्ड जिसमें शेयर्ड बिटवीन जो इलेक्ट्रॉन है, जो इलेक्ट्रॉन है that is shared between two atom but donated by only one of them. जैसा अभी आपके पापा और आपके बीच में रिश्ता है, तुम जेई कर लोगे, अच्छे कॉलेज में चले जाओगे, अच्छे सिलेक्शन ले लोगे, तब हो सकता है तुम्हारे और तुम्हारे पिताजी के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड हो जाए और at the end of the day जब आपके पिताजी बूढ़े हो जाए, रिटायर्ड हो जाए, तो आपकी तरफ से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन जाए। क्यों अभी ऐसा? अभी ऐसा इसलिए क्योंकि आपके लिए जितनी भी सुख सुविधा है उन सभी का अरेंजमेंट आपके पापा कर रहे हैं, शेयर आप दोनों लोग कर रहे हैं उसको, है ना, you both are sharing. तो वैसा इसकी अगर हम बात करें तो यहां पे याद रखना, जैसे एग्जांपल के लिए आप ओजोन के अंदर देखेंगे कोऑर्डिनेट बॉन्ड है और coordinate bond most of the cases में, याद रखिएगा मोस्ट ऑफ द केसेस में पीरियड 2 के एलिमेंट बनाते हैं सर। आपको पीरियड 2 के element most of the cases में कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हुए दिखेंगे in most of the cases. आगे बात करते हैं, फिर अगर हम बात करें एक टर्म है जिसका नाम है कोवेलेंसी। कोवेलेंसी क्या होता है सर? तो it is the number of covalent bond formed by any atom. कि कोई एटम कितने कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म कर सकता है, ये उसकी कोवेलेंसी कहलाती है। और अगर हम बात करें कोवेलेंसी बदलती भी है सर एलिमेंट की, जैसे कोवेलेंसी की जब हम बात करते हैं तो हम बेसिकली देखते हैं इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं। अब क्लोरीन की बात करें, मान लो एग्जांपल के लिए क्लोरीन की, तो क्लोरीन के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आप देखोगे तो इसका electronic configuration two S two two P five. नहीं नहीं सर, क्लोरीन का two S two two P five कहां होता है, three S two three P five होता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया three S two three P five valence shell का। वैलेंस शेल में आप देखोगे इसके पास एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है सर। पी फाइव का डब्बा अगर मैं बनाऊं, डब्बा है डब्बा, पी फाइव का डब्बा, तो आप इसमें देखेंगे एक दो तीन चार पांच, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी कोवेलेंसी वन। लेकिन सर आ, क्योंकि ये थर्ड पीरियड का एलिमेंट है, इसके पास थ्री डी शेल वेकेंट है, सब शेल वेकेंट है थ्री डी पूरा के पूरा, तो हम क्या कर सकते हैं सर, इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करा के थ्री डी सबशेल में भी लेके जा सकते हैं, जिससे कोवेलेंसी इंक्रीज कर सकती है। अब जैसे मान लो क्लोरीन को स्टार लगाया, क्लोरीन स्टार का मतलब जैसे आप देखते हो आ, पुलिस के यूनिफॉर्म में देख लो, अगर यहां पे स्टार लगा है तो उसके रैंक है सब इंस्पेक्टर, दो स्टार लगा है तो इंस्पेक्टर है ना, तीन स्टार लगा है तो फिर सीनियर इंस्पेक्टर है ना, ऐसे ऐसे करके रैंक्स होती है। उसी तरीके से यहाँ पे केमिस्ट्री के अंदर स्टार लगने का मतलब एक्साइटेड स्टेट होता है। एक्साइटेड स्टेट का मतलब इलेक्ट्रॉन को लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी पे लेके गए हैं। तो अगर इसको एक्साइटेड स्टेट में लेके जाएंगे तो इसकी कोवेलेंसी तीन हो जाएगी, डबल एक्साइटेड स्टेट में लेके जाएंगे तो पांच हो जाएगी, ट्रिपल एक्साइटेड स्टेट में लेके जाएंगे तो सात हो जाएगी। इससे ज्यादा, इससे ज्यादा नहीं हो सकती कोवेलेंसी क्लोरीन की। फास्फोरस की बात करें, फास्फोरस के नॉर्मल स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है सर, तो आप देखेंगे three S two थ्री पी थ्री और थ्री डी जीरो। तो इस कंडीशन में ये थ्री पी थ्री का मतलब तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो तीन इसकी कोवैलेंसी हो गई। लेकिन यही फॉस्फोरस को अगर हम एक्साइटेड स्टेट में लेके गए तो एक्साइटेड स्टेट में इसका थ्री एस टू वाला एक इलेक्ट्रॉन जो है ये कूद करके छलांग लगा के कहां चला जाता है भैया, ये छलांग लगा के कहां चला जाता है, तो ये ऐसे था, ये वाला इलेक्ट्रॉन छलांग लगाता है और ये इलेक्ट्रॉन छलांग लगा के इधर आ जाता है इस तरीके से, और इसके कारण अब इसके पास टोटल पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए, तो इसकी कोवैलेंसी बढ़ जाती। सिमिलरली क्लोरीन के साथ होता, पहले यहाँ का इलेक्ट्रॉन कूदेगा, फिर ये वाला कूदेगा, फिर ये वाला कूदेगा, तो कोवैलेंसी बढ़ सकती है सर अगर हम एक्साइटेड स्टेट में लेके जाए तो। ये कॉन्सेप्ट था कोवैलेंसी का। अब बड़ा ही मजेदार टॉपिक आने वाला है। अगला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे वो है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। अगला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे वो क्या है sir, VBT, valence bond theory. One of the most important part of the chapter has now been started, very important. VBT की बात करें तो वीबीटी में हम क्या पढ़ते हैं, हम ये कहते हैं कि बॉन्डिंग जो करता है ना कोई भी एलिमेंट, बॉन्डिंग जो करता है ना कोई भी एलिमेंट या कोई भी एटम अगर बॉन्ड बनाता है तो उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब है आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन ही बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, चाहे वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाए चाहे वो कोवेलेंट बॉन्ड बनाए। फिर अगर हम आगे बात करें बॉन्डिंग में, क्योंकि वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही कोऑर्डिनेट पार्टिसिपेट करते हैं बॉन्डिंग में, वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसको लेकर के पहले एक ग्राफ देखो ध्यान से, पहले आप एक ग्राफ देख लो। अगर हम बात करें सबसे पहले अगर हम बात करें सबसे पहले तो मैं आपको एक पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ दिखाना चाहूंगा फॉर हाइड्रोजन एटम, है ना। पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ दिखाना चाहूंगा for H atom, that is hydrogen atom. इस ग्राफ को अगर आप देखिएगा ध्यान से तो ये ग्राफ में यहां पे हम एक हाइड्रोजन एटम रखते हैं सर, इस पॉइंट पे एक हाइड्रोजन एटम रखते हैं, इस तरफ हम पोटेंशियल एनर्जी को प्लॉट, तो इस तरफ हम वाई एक्सिस पे प्लॉट करेंगे पोटेंशियल एनर्जी को और इधर हम डिस्टेंस को प्लॉट करेंगे, मतलब इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस। आप क्या करेंगे सर, यहां पे एक हाइड्रोजन एटम होगा, यहां पे दूसरा हाइड्रोजन एटम होगा। तो जब कभी भी दो एटम को हम पास लाते हैं, दो सिस्टम को हम पास लाते हैं, उनके बीच की जो पोटेंशियल एनर्जी है इन्फिनिटी पे, मान लो अगर ये अभी इन्फिनाइट डिस्टेंस पे है, अभी इनके बीच का डिस्टेंस इन्फिनाइट अगर हम मान ले तो इन्फिनाइट डिस्टेंस पे, इन्फिनाइट डिस्टेंस पे इनके, इनकी जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो जीरो होगी सर, जीरो। उसके बाद जब ये पास आएंगे ना सर, तो पहले अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेंट होते हैं, मतलब जैसे जैसे पास आते जाएंगे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डोमिनेंट होगा, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डोमिनेंट होने का मतलब है सिस्टम स्टेबलाइज होगा। सिस्टम स्टेबलाइज होने का मतलब यह है कि पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव होगी। तो आप स्टार्टिंग से देखेंगे कि इनका ग्राफ इस तरीके से ऐसे जाएगा, एक पॉइंट पे आके ये मिनिमम हो जाएगा सर, मतलब potential energy will attain its minimum value. और इस मिनिमम वैल्यू के बाद अगर आप इसको और पास लाना चाहें, अगर आप इसको और पास लाना चाहें तो एकदम रॉकेट की तरह पोटेंशियल एनर्जी शूट अप करेगी और बहुत बड़े स्लोप के साथ सीधा ऊपर चली जाएगी सर।
अब इस ग्राफ को देखने पे पूरी बॉन्डिंग इसी से समझनी होती है कि देखो होता क्या है, जब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इन्फिनाइट है तो पोटेंशियल एनर्जी इस एक्सिस को जीरो पे कट कर रही है, बट एट इन्फिनिटी, जीरो को टच कर रही है एट इन्फिनिटी। जैसे जैसे हम इसको पास लेते आते जाएंगे, जैसे जैसे हम इसको पास लेके आएंगे, पास लाते ही क्या होगा सर, आप देखोगे पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है और नेगेटिव हो रही है। यहां पे अगर आप देखेंगे तो this is potential energy negative, this is zero, this is positive. इस पॉइंट की बात करें, इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है और इस पॉइंट पे हम इस ग्राफ में दो एक्सेस बना सकते हैं, दो चीजें बता सकते हैं सर। एक तो हम बोलेंगे सर इसका y कोऑर्डिनेट है और दूसरा हम बोलेंगे इसका x कोऑर्डिनेट है। एक तो इसका y कोऑर्डिनेट है और दूसरा इसका x कोऑर्डिनेट है, और ये y और x कोऑर्डिनेट दोनों ही कुछ बातें हमें बता के देता है, ध्यान से सुनिएगा। अगर हम इस कोऑर्डिनेट की बात करें, y कोऑर्डिनेट, जो कि हमें एक्चुअली में ये वाला पॉइंट, ये ऊपर से नीचे, ये एनर्जी बता के दे रहा है, तो ये हमें बता के देता है बॉन्ड एंथैल्पी, कि बॉन्ड बनने में कितनी एनर्जी रिलीज हुई है, बॉन्ड कितना स्ट्रांग है, है ना। तो याद रखिएगा bond enthalpy is directly proportional to strength of bond. और दूसरा अगर हम इसका एक्स कोऑर्डिनेट देखें, मतलब इधर से इधर की दूरी, तो ये डिस्टेंस दे रहा है आर, और इसी डिस्टेंस को हम बोलते हैं बॉन्ड लेंथ। इसी डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं सर, बॉन्ड लेंथ। तो ये ग्राफ हमें दो चीज बता के देता है। ऐसा ही सिमिलर ग्राफ आप फिजिक्स में भी पढ़ते हैं, मॉडर्न फिजिक्स के अंदर। खैर यहां पे एक दो बातें और, इस एरिया की अगर हम बात करें तो इस एरिया में force of attraction is dominant than force of repulsion, force of attraction dominate कर रहा है। इस एरिया की अगर हम बात करें तो अब ये दो मॉलिक्यूल बहुत ज्यादा पास आ चुके हैं और बहुत ज्यादा पास आने के कारण यहां पे इस पॉइंट के बाद, इस पॉइंट के बाद force of repulsion is dominating over force of attraction. तभी एनर्जी अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ रही है और एनर्जी ज्यादा मतलब अनस्टेबिलिटी। और अगर मैं बीच वाले पॉइंट की बात करूं, जिस सभी पे अब आपकी नजर टिकी होगी सर, इस पॉइंट पे क्या है सर, तो इस पॉइंट पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है ये लगभग बराबर हो जाता है फोर्स ऑफ रिपल्शन के, और यहीं पे सिस्टम मिनिमम एनर्जी को अटेन करता है sir. That is the graph of valence bond theory. अब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में ये तो बता दिया कि बॉन्डिंग कौन करता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही करते हैं सर। इसके बाद इन्होंने क्या किया, इसके बाद इन्होंने बोला कि देखो इस तरीके से बॉन्डिंग होती है, और बॉन्डिंग को एक्सप्लेन करने के लिए दो कॉन्सेप्ट दिए, जिसमें पहले कॉन्सेप्ट का नाम है ओवरलैपिंग, दूसरे कॉन्सेप्ट का नाम है हाइब्रिडाइजेशन। तो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी से हमारे पास दो कॉन्सेप्ट आया। पहले इन्होंने ओवरलैपिंग से चीजों को एक्सप्लेन करना शुरू किया, पहले इन्होंने ओवरलैपिंग से चीजों को एक्सप्लेन करना शुरू किया, उसके बाद ओवरलैपिंग के साथ साथ हाइब्रिड ऑर्बिटल या हाइब्रिडाइजेशन को इंट्रोड्यूस किया गया, ओवरलैपिंग प्लस हाइब्रिडाइजेशन। तो इन दोनों सिस्टम को हम एक एक करके पढ़ेंगे, पर एक JEE Main का सवाल कर लेते हैं। JEE Main का एक सवाल जो दो हज़ार 20 के शिफ्ट 1 5 सितंबर को आया। सवाल क्या है ध्यान से देखिए। सवाल कह रहा है कि द पोटेंशियल एनर्जी, इसको मैं क्वेश्चन नंबर 1 कह देता हूं। सवाल कह रहा है कि the potential energy curve for H2 molecule as function of internuclear distances, इसमें से कौन सा ग्राफ होगा? देख के कमेंट बॉक्स को भर दीजिए, देख करके कमेंट बॉक्स को भर दीजिए। अच्छा, ये ए है, ये बी है, ये क्या है सर? इसको सी बना लेते हैं सर, और ये क्या है? ये अपना डी है सर, है ना। सी कहां चल गया सर? आपके डर से भाग गया। क्यों? क्योंकि आप हो सकता है सी और डी ऑप्शन भी टिक कर दें, तो 50-50 पहले ही कर दिया हमने। वाह सर गजब। इसकी अगर हम बात करें तो आप देखोगे सर ये ग्राफ सही है यहाँ पे। अब ऐसा नहीं है कि ये ओरिजिन है, यहाँ पे हो सकता है ये नेगेटिव एनर्जी हो, इस पॉइंट पे कहीं पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो रहा हो, तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से जाता है। तो this is the correct option. और मुझे लगता है आप में से सभी लोगों ने आंसर बी ही कमेंट किया होगा। क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर बी अगर आपका भी आया है तो 1 के साथ कमेंट बॉक्स में दिल जरूर बना देना। इसका मतलब यस सर ये सवाल देखो JEE Main में आया और बहुत सिंपल था। क्या आपको कम समय लगा इसको सॉल्व करने में? That is the most important part of studying inorganic chemistry. चलिए ओवरलैपिंग की अगर हम बात करें तो ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट क्या होता है? ओवरलैपिंग को हम बोलते हैं common area sharing, common area sharing या फिर कॉमन वॉल्यूम शेयरिंग, है ना। एरिया ना बोल करके अगर आप थ्री डी में चलेंगे तो वॉल्यूम शेयरिंग, मतलब ऑर्बिटल्स आपस में एक दूसरे के साथ कॉमन एरिया शेयर करते हैं और क्या बनाते हैं? बॉन्ड फॉर्मेशन करते हैं। कॉमन एरिया शेयर करके बॉन्ड फॉर्मेशन होता है। अगर हम ओवरलैपिंग की बात करें तो हमारे पास ओवरलैपिंग जो होती है वो टोटल दो टाइप की होती है। ओवरलैपिंग की अगर हम बात करें तो ओवरलैपिंग के टाइप कितने होते हैं सर? दो। एक को हम कहते हैं हेड ऑन ओवरलैप, मतलब सिर से सिर का टक्कर। एक को हम कहते हैं हेड ऑन ओवरलैप और दूसरे को हम कहते हैं sideways overlap. Head on overlap and sideways overlap. अगर हम हेड ऑन ओवरलैप की बात करें, हेड ऑन ओवरलैप मतलब ऐसे टक्कर होना, सीधा ऐसे धड़ाम। साइडवेज ओवरलैप का मतलब मान लो एक गाड़ी ऐसे जा रही है, एक गाड़ी ऐसे जा रही है और ऐसे साइड से टक्कर हो गई, है ना, साइड से ऐसे टक्कर हो गई, ऐसे साइड से टक्कर हो गई, तो दिस इज साइडवेज ओवरलैप. देखो ये साइड से अगर ऐसे टक्कर हो रही है, है ना, हाँ, तो ये साइडवेज है, ये हेड ऑन है। हेड ऑन ओवरलैप की बात करें तो आपको मैं बता दूं कुछ बातें, बड़ी मजेदार बातें। हेड ऑन ओवरलैप कभी भी अगर होगा तो आपको सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। कौन सा बॉन्ड फॉर्मेशन देखने को मिलेगा? Sigma bond formation. Sideways overlap अगर कभी भी होता है तो साइडवेज ओवरलैप में या तो सिग्मा क्या कहते हैं, साइडवेज ओवरलैप में या तो पाई बॉन्ड बनता है या फिर डेल्टा बॉन्ड बनता है सर। ये दो टाइप के बॉन्ड बनते हैं। आपके मन में एक सवाल आएगा, सर ये पाई बॉन्ड डेल्टा बॉन्ड कैसे पहचाने? तो सुनिएगा ध्यान से। कभी भी एक सिंपल सा आरबीआई आपको दे रहा हूं, हैशटैग आरबीआई, ध्यान रखिएगा, हैशटैग आरबीआई। अगर कभी भी दो लोब ओवरलैप कर रहे हैं, कितने लोब? दो लोब ओवरलैप कर रहे हैं तो हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनेगा। अगर कभी भी चार लोब ओवरलैप कर रहे हैं तो पाई बॉन्ड बनेगा, और अगर कभी भी आठ लोब ओवरलैप कर रहे हैं तो डेल्टा बॉन्ड बनेगा। इसको याद रखना बस।
सिंपल है सर, दो लोब ओवरलैप करेंगे सिग्मा बॉन्ड, चार लोब ओवरलैप करेंगे पाई बॉन्ड, आठ लोब ओवरलैप करेंगे तो ये आठ नहीं है सर, ये डेल्टा है। अच्छे से लिख देता हूं, बोलो सर आठ लोब ओवरलैप करें तो ये डेल्टा बॉन्ड बनेगा sir, this is delta bond. ठीक है, कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं कि सिग्मा बॉन्ड कब बनता है, तो वो मैं आपको कुछ कुछ बातें बता देता हूं। अगर हम बात करें सिग्मा बॉन्ड, तो सिग्मा बॉन्ड नॉर्मली कब बनता है सर? S प्लस S के ओवरलैप से। ठीक है, सिग्मा बॉन्ड बन सकता है S प्लस P के ओवरलैप से, सिग्मा बॉन्ड बन सकता है P प्लस P के ओवरलैप से, इन तीनों के ओवरलैप से सिग्मा बॉन्ड बन सकता है sir. S plus S always sigma बनाएगा, ऑलवेज। S प्लस P भी अगर बॉन्ड बनाएगा तो ऑलवेज सिग्मा बॉन्ड ही बनाएगा, वरना बॉन्ड ही नहीं बनाएगा। और P प्लस P भी सिग्मा बॉन्ड बना सकता है। वैसे P प्लस P क्या क्या बना सकता है सर? P प्लस P को अगर आप पास में लाओगे तो ये सिग्मा भी बना सकता है, ये पाई भी बना सकता है। फिर एक ऑप्शन हमारे पास होता है P प्लस D। अगर आप P प्लस D को लाओगे तो ये सिग्मा बना सकता है, पाई बना सकता है। फिर अगर आप D प्लस D लाओगे तो इसमें क्या क्या ऑप्शन है सर? मतलब एक D ऑर्बिटल को दूसरे D ऑर्बिटल से ओवरलैप कराओगे तो इसमें ऑप्शन है सिग्मा भी बन सकता है, पाई भी बन सकता है और डेल्टा भी बन सकता है। तो इस तरीके से ये बॉन्ड बनाते हैं। आगे हम देखेंगे बॉन्ड की स्ट्रेंथ, इनकी स्ट्रेंथ कैसे होती है और क्या होती है सर, ध्यान से देखिएगा। आगे हम देखेंगे इनके बॉन्ड की स्ट्रेंथ और कैसे और क्या। अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें, ओवरलैपिंग स्ट्रेंथ की बात करें, ओवरलैपिंग स्ट्रेंथ, तो ओवरलैपिंग स्ट्रेंथ में दो तीन बातों को आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहली बात है कि सिग्मा बॉन्ड का स्ट्रेंथ हमेशा पाई से ज्यादा होता है, always a sigma bond is always stronger than pi, अभी वाली थ्योरी के हिसाब से। एमओटी में थोड़ी सी बातें बदलती है, बट हाँ यहां पे हम जो भी पढ़ेंगे कि sigma bond is always stronger than pi, हमेशा स्ट्रांग होगा पाई से। ठीक है, आपको यही याद रखना है। फिर अगर आगे चर्चा करें सर, दूसरा पॉइंट कि अगर हम सिग्मा ओवरलैप की बात करें, किसकी बात करें सर? सिग्मा ओवरलैप की, और सिग्मा ओवरलैप में सेम वैल्यू ऑफ एन है, सेम वैल्यू ऑफ एन है, तो आपको देखने को मिलेगा। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं two S two S, S S overlapping है ना, two S two S overlapping से ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन होगा sir? Two S two P overlapping, इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन होगा sir? Two P two P overlapping, है ना। मतलब पी पी ओवरलैपिंग ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी सिग्मा वाली एस पी से और एस एस से। लेकिन इसमें नोट पे एक आरबीआई लिख करके एक पॉइंट और याद रखेंगे आप, वो पॉइंट ये है कि sir one S one S overlap is strongest overlap या strongest. One S one S overlap जो है वो हमेशा सिग्मा होगा, क्योंकि एस और एस सिग्मा ही बनाता है। ये दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ओवरलैप है। इसका एविडेंस क्या है सर? एविडेंस ये है कि one S one S overlap आपको हाइड्रोजन के अंदर देखने को मिलता है, एच टू मॉलिक्यूल के अंदर, और एच टू मॉलिक्यूल की जो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी है ये है लगभग 436 किलो जूल पर मोल।
और सिंगल बॉन्ड तोड़ने में, दुनिया का कोई भी सिंगल बॉन्ड तोड़ने में इससे ज्यादा एनर्जी, सिंगल बॉन्ड की बात करो, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की नहीं, कोई भी सिंगल बॉन्ड, एक ही बॉन्ड तोड़ने में इससे ज्यादा एनर्जी कभी नहीं लगती सर। पाई की स्ट्रेंथ की बात करें सर, है ना, ये तो हो गया दूसरा पॉइंट। तीसरे पॉइंट पे अगर हम बात करें पाई के स्ट्रेंथ की, पाई बॉन्ड के स्ट्रेंथ की, तो पाई बॉन्ड का स्ट्रेंथ आपको देखने को मिलेगा। पाई बॉन्ड बनाता कौन कौन है? पी बनाता है, डी बनाता है ना। तो एक तो आपको मिल जाएगा पी से बना हुआ, दो पी से बना हुआ पाई, तो इसको पी पाई पी पाई बोल देंगे। एक आपको मिल जाएगा एक पी है दूसरा डी है, तो इसको पी पाई डी पाई बोल देंगे। एक आपको मिल जाएगा पहला डी है दूसरा डी है, तो इसको डी पाई डी पाई बोल देंगे सर। तो आपको देखने को मिलेगा sir D pi D pi का strength P pi P pi P pi D pi से और इसका इससे ज्यादा होता है सर। ये ओवरलैपिंग की हम बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? Again I am repeating, this is about overlapping. तो ये हो गया स्ट्रेंथ ऑफ ओवरलैपिंग की बात। अब ओवरलैपिंग थ्योरी में प्रॉब्लम आई। प्रॉब्लम क्या आई sir? There was limitations in overlapping theory. और वो लिमिटेशंस क्या थी कि ओवरलैपिंग थ्योरी के हिसाब से हम सभी मॉलिक्यूल का ना तो ज्योमेट्री बता पा रहे थे ना स्ट्रक्चर बता पा रहे थे, जिसके कारण हमने एक नया कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया जिसका नाम है हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है सर? तो orbital of almost similar energy combined to form hybrid orbital. मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर एनर्जी के दो ऑर्बिटल आपस में कंबाइन करेंगे और क्या बना के देंगे आपको? Hybrid orbital. जैसे अगर कभी भी एक एस और एक पी कंबाइन करता है तो ये आपको sp ऑर्बिटल बना के देगा। कभी भी एक एस और दो पी कंबाइन करते हैं तो ये आपको sp2 hybrid orbital बना के देंगे। कभी भी एक एस और तीन पी कंबाइन करें तो sp3 hybrid orbital बना के देगा। कभी भी एक एस तीन पी, तीन से ज्यादा पी हो नहीं सकता है सर। क्यों? क्योंकि किसी भी वैलेंस सेल में तीन ही पी ऑर्बिटल, किसी भी पी सबसेल में तीन ही पी ऑर्बिटल हो सकते हैं, तो तीन से ज्यादा पी ले नहीं सकते। अब इसके बाद डी लेना स्टार्ट कर देंगे, तो sp3d ये है, तो ऐसा भी हो सकता है। फिर हाइब्रिडाइजेशन sp3d2 और लास्ट में हाइब्रिडाइजेशन sp3d3। इसका मतलब क्या है सर? यहाँ पे दो ऑर्बिटल, दो हाइब्रिड ऑर्बिटल कंबाइन किए, यहाँ तीन, यहाँ चार, यहाँ पांच, यहाँ छह, यहाँ सात। कई बार सवाल में आपसे ये पूछा जाएगा कि इसमें डी कौन सा यूज किया है सर, तो ये chemical bonding की बात कर रहा हूं मैं, फिर से रिपीट करता हूं। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में चीजें थोड़ी अलग होती है, वो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में हम देखेंगे। बट यहां पे अगर chemical bonding की बात करें तो यहां पे जो डी यूज करते हैं ये होता है डीजेड स्क्वायर। यहां पे जो हम डी यूज करते हैं ये कौन कौन सा होता है सर? तो यहां पे जो डी यूज करते हैं ये होता है D Z square and D X square minus Y square. और आपसे मेरा सवाल है अगेन, यहां पे तीन डी यूज करते हैं, ये कौन कौन से डी होते हैं, इसको कमेंट करके जरूर बताएं, इसको कमेंट करके जरूर बताएं। I want this answer in comment. Comment करके बताना कि एस पी थ्री, कमेंट कैसे करेंगे सर, लिख देंगे S P three D three और उसमें कौन कौन से डी है वो लिख देना। आगे आते हैं, मैं कमेंट भी देखूंगा। फिर जब हम हाइब्रिडाइजेशन की बात करते हैं तो हम एक टर्म डिफाइन करते हैं जिसको हम बोलते हैं VSEP, valence shell electron pair. Valence shell electron pair जो है ये किसके बराबर होता है सर? तो ये होता है bond pair plus lone pair का सम।
किसी भी सेंट्रल एटम पे, किसके लिए निकालते हैं सर? सेंट्रल एटम पे। सेंट्रल एटम पे एक टर्म निकालेंगे जिसका नाम है वीएसईपी, और वीएसईपी जो होता है वो सम होता है bond pair plus lone pair का। बॉन्ड पेयर में हम केवल सिग्मा बॉन्ड काउंट करते हैं, ओनली सिग्मा काउंट करते हैं जब हम वीएसईपी निकालते हैं। मतलब बॉन्ड पेयर केवल सिग्मा बॉन्ड नहीं होता है सर। बॉन्ड पेयर अगर आपसे सवाल में पूछे calculate the number of bond pair in any compound, तो आप हर टाइप के बॉन्ड को काउंट करेंगे, सिग्मा, पाई, डेल्टा, जो भी है सबको काउंट करेंगे सर। लेकिन अगर आपको वीएसईपी निकालना है तो बताना नहीं है किसी को कि मैं यहाँ केवल सिग्मा काउंट कर रहा हूँ। तो हम सिग्मा बॉन्ड काउंट कर लेते हैं सेंट्रल एटम पे और number of lone pair count कर लेते हैं सेंट्रल एटम पे, और उसके हिसाब से हमारे पास एक नंबर आता है जिसका नाम है वीएसईपी। फिर एक और इंपॉर्टेंट बात याद रखना, पाई बॉन्ड्स अगर कभी भी बनते हैं तो पाई बॉन्ड्स हमेशा प्योर ऑर्बिटल बनाते हैं। इसके लिए मैं एक शब्द बोलता हूं, जैसे होता है ना पाई बॉन्ड कौन बनाता है सर? शुद्ध देसी ऑर्बिटल्स। कैसे ऑर्बिटल सर? शुद्ध देसी, अगर पी ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल तो शुद्ध देसी पी या शुद्ध देसी डी। हाँ समझ गए, बहुत बढ़िया। <laughs> जैसे शुद्ध देसी घी होता है ना मार्केट में, वैसे ही शुद्ध देसी पी ऑर्बिटल और शुद्ध देसी डी ऑर्बिटल आपको क्या बना के देंगे सर? पाई बॉन्ड्स बना के देंगे। ठीक है, फिर अगले थ्योरी पे चलते हैं सर। अगला थ्योरी जिसका नाम है वीएसईपीआर, जिसको हम बोलते हैं valence shell electron pair repulsion theory. Very very important theory sir. ये क्या बोलता है कि देखो भैया, वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन में ना, वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन पेयर में दो चीजें काउंट होती हैं, एक तो है बॉन्ड पेयर, दूसरा है लोन पेयर। मतलब बॉन्ड पेयर और लोन पेयर इसमें काउंट होता है। अगर बॉन्ड पेयर लोन पेयर की हम बात करें, अगर बॉन्ड पेयर लोन पेयर की हम बात करें तो यहां पे रिपल्शन की बात होती है। कैसे रिपल्शन की बात, तो सुनिएगा ध्यान से सर। लोन पेयर जो है वो एक सेंट्रल एटम के पास पूरी तरीके से उसका एकाकृत अधिकार होता है सर, सोल राइट उस पर होता है। बॉन्ड पेयर जो है उसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो दो एटम के बीच शेयर्ड होते हैं, तो अकेले एटम के पास पूरी तरीके से उन पे अधिकार नहीं होता है। तो इसके कारण अगर हम वीएसईपीआर की बात करें तो वीएसईपीआर ये कहता है कि देखो कभी भी लोन पेयर लोन पेयर में रिपल्शन सबसे ज्यादा होगा, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर में रिपल्शन होगा, और सबसे कम repulsion bond pair bond pair में होगा। सबसे कम repulsion bond pair bond pair में होगा सर, सबसे कम। इसी के लिए मॉलिक्यूल क्या करता है सर? मॉलिक्यूल हमेशा क्या चाहता है? रिपल्शन को मिनिमाइज करना। मॉलिक्यूल हमेशा क्या चाहता है सर? Minimise repulsion, minimise repulsion. और क्योंकि कोई मॉलिक्यूल रिपल्शन को मिनिमाइज करना चाहता है और रिपल्शन को मिनिमाइज करने के लिए वो अपने मॉलिक्यूल को अपने बॉन्ड पेयर और लोन पेयर को ऐसे एंगल्स पे अरेंज करेगा कि रिपल्शन हो जाए मिनिमम। उसी के लिए हम स्ट्रक्चर और ज्योमेट्री देखते हैं। आइए देखते हैं। अगर कभी भी हम वीएसईपी में हमारा टू आ जाए, वीएसईपी टू कैसे आ सकता है sir? Bond pair plus lone pair करेंगे दो आ जाए, तो ऐसे केस में हमारे पास जो ज्योमेट्री बनती है उसका नाम है लीनियर। क्या नाम है सर? लीनियर।
मतलब सीधा यहाँ पे सेंट्रल एटम है सर, यहाँ पे टर्मिनल एटम, यहाँ पे बी लिख देते हैं बी। फिर अगर कभी भी वीएसईपी की वैल्यू थ्री आ जाए तब हमारे पास जो ज्योमेट्री बनती है वो है ट्राइगोनल प्लेनर। इसको हम क्या बोलते हैं सर? Trigonal planar. यहाँ पे सेंट्रल एटम इस जगह पे है सर, यहाँ पे मान लो मैं बी लिख देता हूँ, ये सेंट्रल एटम है और ये टर्मिनल एटम ए ए ए। तो इस तरीके से, और ये सभी बॉन्ड एंगल 120 डिग्री के हैं और ये पूरा एक प्लेन के अंदर लाई करता है सर। फिर अगर हम चौथे की बात करें, फोर्थ नंबर पे अगर कभी भी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन पेयर चार आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन तो वीएसईपी के लिए लिख देता हूं। अगर वीएसईपी दो आए तो हाइब्रिडाइजेशन ये, वीएसईपी तीन आए तो हाइब्रिडाइजेशन ये, वीएसईपी चार आए तो हाइब्रिडाइजेशन ये, वीएसईपी पांच आए तो ये, छह आए तो ये, सात आए तो ये, ठीक है। तो वीएसईपी जैसे ही चार आया तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3, और sp3 के हम अरेंज करते हैं टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में, और टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में सभी बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट के होते हैं और ये कुछ इस तरीके से ऐसे पाए जाते हैं। ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है सर। ये क्या है सर? टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, कुछ इस तरीके से। This is a tetrahedral geometry. फिर अगर हम आगे बात करें सर, अगर कभी भी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन पेयर पांच आ जाए तो हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3d, और sp3d में बॉन्ड दो तरफ जाते हैं, एक तो इक्विटोरियल पोजीशन होता है, एक एक्सियल पोजीशन होता है, एक इक्विटोरियल पोजीशन होता है और एक एक्सियल पोजीशन होता है। मैं इसको आपको दिखाता हूं, उसमें ध्यान से देखिए। जैसे मान लो यहाँ पे हमारा सेंट्रल एटम है सर, सेंट्रल एटम से तीन बॉन्ड इस तरफ से ऐसे गए हुए हैं, ये सभी 120 डिग्री के एंगल पे हैं। ये सभी किस किस एंगल पे हैं सर? ये सभी 120 डिग्री के एंगल पे हैं। ये प्लेन में है और इसी के तरीके से सर ट्राइगोनल प्लेनर ऐसे हैं। फिर क्या है सर, फिर दो एटम एक प्लेन के बाहर है और एक प्लेन के अंदर की तरफ है, तो इसको वेज और डैश से मैं बना के दिखा देता हूं, है ना। वेज डैश अगर आप थोड़ा बहुत समझते हो तो आपको हेल्पफुल होगा। इसको मैं वेज से बना दिया, मतलब ये प्लेन के बाहर की तरफ है, और ये वाला डैश से बना दिया, मतलब ये प्लेन के अंदर की तरफ है, और ये दो स्ट्रक्चर क्या है, एक्सियल पोजीशन है, तो यहाँ पे मैंने ए लिख दिया एक्सियल, ठीक है। अगर इस एक्सियल बॉन्ड की बात करोगे तो जैसे प्लेन पे ट्रायंगल है और ऊपर ये एक एक्सियल बॉन्ड है, तो इनके बीच में देखो कहीं पे भी 90 डिग्री का एंगल नहीं बन रहा है, कहीं से भी घुमा के देखो दिस इज 90 डिग्री, तो इनके बीच में एंगल 90 डिग्री का होता है, इनके बीच में एंगल 90 डिग्री का होता है। वहीं अगर हम वीएसईपी 6 की बात करें तो हाइब्रिडाइजेशन आपकी आ जाएगी sp3d3, और सॉरी sp3d2। sp3d2 में जो हाइब्रिडाइजेशन होगी वो इसकी ज्योमेट्री जो होती है वो ऑक्टाहेड्रल होती है सर। अच्छा, इस ज्योमेट्री को हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, इसको हम बोलते हैं ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। और इस वाले ज्योमेट्री को हम क्या बोलते हैं सर? इसको हम बोलते हैं ऑक्टाहेड्रल। ऑक्टाहेड्रल में सभी एंगल 90 डिग्री के होते हैं और बाकी 180 डिग्री के एंगल तो दिख ही जाएंगे। ऑक्टाहेड्रल कैसा होता है सर? तो यहां पे देखो एक स्क्वायर इस तरीके से है ना, और वही फिर एक बॉन्ड प्लेन के बाहर की तरफ, और एक बॉन्ड प्लेन के अंदर की तरफ, मतलब ये वेज वाला बाहर है और वो वाला अंदर है, ऐसा। इसी प्लेन के बाहर की तरफ यहाँ पे एक बॉन्ड ऐसा और एक बॉन्ड इसी के अंदर की तरफ पीछे की तरफ। तो दिस इज ज्योमेट्री। फिर अगर VSEP 7 की बात करें तो VSEP 7 मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा देता हूँ। VSEP 7 की अगर हम बात करें तो VSEP 7 मैं आपको यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा कैसा आता है। VSEP 7 जब कभी भी आए, VSEP 7 जब कभी भी आए तो उसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है सर। सबसे पहले सेंट्रल एटम है ए, इससे क्या करेंगे हम, एक पेंटागन बना लेंगे। क्या बना लेंगे? पेंटागन, इस तरीके से, 1 2 3 4 5, ये बन गया पेंटागन। इन पेंटागन के सभी एंगल के बीच में ये जो एंगल है ये 72 डिग्रीज का होगा सर। फिर दो बॉन्ड होंगे जो बाहर और अंदर की तरफ होंगे, वो एक्सियल बॉन्ड्स होंगे, एक इधर और एक इधर, ठीक है, एक इधर होगा और एक इधर, ये एक्सियल बॉन्ड्स हैं और ये सभी के सभी इक्विटोरियल बॉन्ड है। इक्विटोरियल का मतलब क्या है सर? जो प्लेन पे आ रहे हैं, इक्विटोरियल बॉन्ड्स है सर। अगर हम बात करें एंगल की तो ये सभी इक्विटोरियल, ए इक्विटोरियल के बीच एंगल 72 डिग्री का है, हर ए बड़का ए इक्विटोरियल के बीच एंगल 90 डिग्री का, ये सभी एंगल 90 डिग्री के हैं सर, क्योंकि ये प्लेन पे इस तरीके से, ये मान ले पेंटागन बना ले कॉपी पे और पेन को ऊपर रख ले, इस तरीके से ये बॉन्ड एंगल्स हैं। तो ये हो गया आपका क्या, VSEP 7। VSEP 7 में आपको जो ज्योमेट्री देखने को मिलेगी, देखिए पेंटागन है और इधर और इधर दो टिप हैं, तो इसको हम PBP कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं सर? PBP। और PBP का मतलब क्या है, यहां पे लिख देता हूं, ध्यान से देखिएगा। PBP का मतलब है pentagonal bipyramidal, pentagonal bipyramidal, pyramidal. उसके बाद क्या है सर, अगर हम लोन पेयर्स की बात करें तो लोन पेयर कहां पे रखेंगे, तो सुनिए मैं कुछ कुछ स्ट्रक्चर के आगे आ, ऐसे दिल बना दे रहा हूं। जिस स्ट्रक्चर के आगे दिल बना रहा हूं इसका मतलब उसमें आप कहीं पे भी लोन पेयर रख दो कोई फर्क नहीं पड़ता, हर पोजीशन एक जैसा है। जैसे 1 2 3 और 4, इसमें कहीं पे भी लोन पेयर रख दो कोई फर्क नहीं पड़ता है सर, सारे पोजीशन एक जैसे हैं सर। फिर फर्क कहां पे पड़ता है सर, दो जगह पे पड़ता है। एक के लिए मैं सूरज बना रहा हूं और एक के लिए मैं लाल झंडा बना रहा हूं। जहां पे लाल झंडा बनाया सर, जहां पे लाल झंडा बनाया वहां पे याद रखना पहले लोन पेयर को कहां पे रखेंगे, वहां पे लोन पेयर को इक्विटोरियल पोजीशन पे रखेंगे। तो मैं यहां पे लिख देता हूं, जहां पे लाल झंडा बनाया है मतलब कि टीबीपी वाली ज्योमेट्री में, है ना, टीबीपी वाली ज्योमेट्री में हम क्या करते हैं सर, लोन पेयर को इक्विटोरियल पोजीशन पे रखते हैं। और, और जहां पे मैंने, जहां पे मैंने सूरज बनाया है, जहां पे मैंने सन बनाया है, वहां पे लोन पेयर को कहां रखते हैं सर, तो इस केस में ये है आपका पीबीपी, पेंटागोनल बाइपिरामिडल। और पेंटागोनल बाइपिरामिडल के केस में लोन पेयर को हम कहां पे रखते हैं सर, एक्स, आपके एक्सियल पोजीशन पे। क्यों एक्सियल पे रखते हैं सर, क्योंकि अब यहाँ पे ये वाला एंगल 90 डिग्री का है, यहाँ पे ये वाले एंगल 120 डिग्री के थे, To minimise repulsion, to minimise repulsion. ठीक है, चलिए एक सवाल करके देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। जैसे एक सवाल आया JEE Main 2022 में, सवाल क्या आया सर कि number of lone pair of electrons on central atom and the shape of BrF3 molecule are respectively. ऐसे केस में देखो करते क्या है, मैं आपको एक बार एक सवाल के थ्रू थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर आपको वीएसीपी निकालना है तो बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे फॉर्मूले हैं। मैं जिस फॉर्मूले को, जिस ट्रिक को मैं यूज करता हूं, मेरे को वो बहुत आसान लगता है और बच्चों को भी वो बहुत ईजी वे में समझ में आता है। वो देखिए आप ध्यान से। हम क्या करते हैं सर कि वीएसीपी निकालने के लिए हम पहले जो सेंट्रल एटम है उसके टोटल इलेक्ट्रॉन लिख देंगे। तो आप बोलोगे इसके पास 1 2 3 4 5 6 7 इलेक्ट्रॉन है। हर ब्रोमीन के वैलेंस सेल में 7 इलेक्ट्रॉन होता है। एक ने फ्लोरीन से बॉन्ड बनाया, दूसरे ने फ्लोरीन से बॉन्ड बनाया, तीसरे ने फ्लोरीन से बॉन्ड बनाया, फिर एक लोन पेयर, एक लोन पेयर, टोटल। अब इसके बाद क्या लिखोगे सर, बॉन्ड पेयर कितने, 3, लोन पेयर कितने, 2, तो वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना सर, 5। कभी भी वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर 5 आया, सीधा दो बात लिख दो कि हाइब्रिडाइजेशन हो गई sp3d और हाइब्रिडाइजेशन हो गई sp3d और इसकी ज्योमेट्री जो है वो हो गई ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। लेकिन geometry is a different thing. Geometry में हम क्या करते हैं, कुछ नहीं देखते सर, लोन पेयर को भी काउंट करते हैं। लेकिन जब हमसे शेप और स्ट्रक्चर की बात करें तो हम लोन पेयर की बात नहीं करते, है ना, लोन पेयर को इग्नोर करके देखते हैं, मतलब स्ट्रक्चर में उसको इंक्लूड नहीं करते सर। तो सबसे पहले देख लो लोन पेयर इसका 2 आ गया, लोन पेयर 2 आ गया, मतलब ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, आंसर तो हमारा यहीं पे आ गया। बट हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं किस तरीके से बनाएंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे आप बोलोगे सर ठीक है, यहाँ बीच में आ जाएगा ब्रोमीन, ब्रोमीन से जुड़ा हुआ क्या होगा सर, फ्लोरीन, है ना, और 2 लोन पेयर। तो लोन पेयर को हमेशा इक्विटोरियल पोजीशन पे, क्यों, क्योंकि टीबीपी ज्योमेट्री है, तो इक्विटोरियल पोजीशन पे लोन पेयर को दे दिया। फिर इधर लगा दिया फ्लोरीन को, इधर लगा दिया फ्लोरीन को, इधर लगा दिया फ्लोरीन को। अब देखो ये टी की तरह ऐसे नहीं लग रहा है, ऐसे टी है ना, लेकिन यहाँ पे क्या है सर, टी के कंधे थोड़े से झुके हुए होंगे। झुके हुए होने का रीजन क्या है कि लोन पेयर इसको थोड़ा सा ऐसे बेंट करेगा, तो ये एंगल 90 का नहीं होगा, बेंट होगा, इसी के लिए इसका नाम रख दिया बेंट टी शेप। कितना मिनट लगा, within 30 second you can solve any question of hybridization और ज्योमेट्री। बस आपको ये ध्यान रखना है कि लोन पेयर को कब, कहां और कैसे अरेंज करना है सर। इसके बाद हम बात करते हैं सर, इसके बाद हम बात करते हैं कि अच्छा ऐसे मॉलिक्यूल, ये तो हमने जो भी बात की, अभी किसकी बात की सर, ऐसे मॉलिक्यूल जहां पे कोई चार्ज और कुछ ऐसी चीजें नहीं थी। अब हम बात करेंगे अगर कभी भी चार्ज आ जाए तो क्या करना है सर। कभी भी आपके पास चार्ज आ जाए तो याद रखना पॉजिटिव चार्ज अगर हो, चार्ज दो टाइप का हो सकता है, एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव। अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो सेंट्रल एटम को दे देंगे सीधा। पॉजिटिव चार्ज किसके मत्थे, सेंट्रल एटम के मत्थे। और पॉजिटिव चार्ज का मतलब है जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतना इलेक्ट्रॉन रिमूव कर लेंगे। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो अगर मेरे से किसी ने पूछा कि PCl4 का स्ट्रक्चर बनाओ, तो PCl4 plus का बनाओ, क्या होगा, तो मैं बोलूंगा फॉस्फोरस के पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस सेल में, 5, प्लस के कारण एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल लेंगे, तो अब इसके पास बचे 1 2 3 4 इलेक्ट्रॉन। 4 इलेक्ट्रॉन बचने के कारण यहाँ पे एक क्लोरीन, यहाँ पे दूसरा क्लोरीन, यहाँ पे तीसरा क्लोरीन, यहाँ पे चौथा क्लोरीन। आप बोलोगे सर यहाँ पे बॉन्ड पेयर कितने हैं, चार। सर यहाँ पे लोन पेयर कितने हैं? जीरो। सर यहाँ पे वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन पेयर कितना है? चार। इसका मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया? sp3, खत्म। कोई लोन पेयर ही नहीं है तो sp3 मतलब टेट्राहेड्रल, खत्म सर। एक बार मैं आंसर निकाल दिया पॉजिटिव चार्ज के साथ। नेगेटिव चार्ज के साथ थोड़ा सा ध्यान रखेंगे सर, नेगेटिव चार्ज के साथ थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, और वही के लिए मैं ये आपके सामने एक तस्वीर लेकर के आया हूं, है ना, आप सभी जानते हैं। तो जब कभी भी नेगेटिव चार्ज आ जाए तो ये है ऑक्सीजन एटम, ये क्या है सर? ऑक्सीजन एटम, और ये क्या है? नेगेटिव चार्ज। ये दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है सर, ठीक है, ब्लैक कलर ले लेते हैं। ये क्या है सर? ये है आपका ऑक्सीजन एटम, ये आपका है ऑक्सीजन एटम, और ये क्या है सर? ये है आपका नेगेटिव चार्ज। तो जब कभी भी नेगेटिव चार्ज आ जाए ना तो ऑक्सीजन एटम बोलता है जलवा है हमारा यहाँ, समझे कि मतलब नेगेटिव चार्ज अगर कभी भी आए तो ऑक्सीजन एटम वगैरह को तवज्जो देते हैं सर। किसको तवज्जो देते हैं? ऑक्सीजन एटम को। तो अगर नेगेटिव चार्ज कभी भी आपको देखने को मिले तो क्या करेंगे? ये आरबीआई है सर, सीधा सीधा अटैक करेंगे सवाल पे और आंसर, है ना। आरबीआई क्या है सर? आरबीआई का मतलब क्या है? बहुत सारे बच्चे ये भी पूछेंगे। आरबीआई का मतलब है राम बाण इलाज, राम बाण इलाज। जैसे कहते हैं ना, वो क्या बोलते हैं, सीबीआई लगा देते हैं, परेशान कर रहे हो गवर्नमेंट को ज्यादा तो तुम्हारे पीछे सीबीआई लगा देंगे। उसी तरीके से जो सवाल हमें परेशान करेगा इनऑर्गेनिक में, हम उसके पीछे आरबीआई लगा देंगे सर सीधा। अगर oxygen atom is present as terminal atom, मतलब टर्मिनल एटम है, then each oxygen will carry one negative charge. Her oxygen पे एक एक नेगेटिव चार्ज बनाओ और एक सिंगल बॉन्ड बना दो। Else negative charge is given to central atom. अगर नहीं है तो नेगेटिव चार्ज सेंट्रल एटम का, अगर ऑक्सीजन है तो नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन का। इसका एग्जांपल देखना चाहोगे? इसका एग्जांपल देख लो। जैसे मान लो मैंने आपको बोला कि भैया हमको स्ट्रक्चर बना के बताओ PO4 3- का। PO4 3- का स्ट्रक्चर अगर बनाना तो आप बोलोगे सर फॉस्फोरस पे नेगेटिव चार्ज तो नहीं जाएगा, क्यों? क्योंकि टर्मिनल एटम में ऑक्सीजन है। तो फॉस्फोरस लो, एक दो तीन चार पांच, पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं इसके वैलेंस सेल में, एक ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, क्यों? क्योंकि जलवा है हमारा यहाँ। फिर दूसरे पे नेगेटिव, तीसरे पे नेगेटिव और फिर डबल बॉन्ड। अब ये आप देखो, अब सुनना मेरी बात, ऐसे केस में क्या करेंगे, अब बॉन्ड पेयर तुम काउंट करने गए तो तुम बोलोगे सर बॉन्ड पेयर तो पांच आ रहा है सर इसके पास। ना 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 ना, पाई बॉन्ड को नहीं काउंट करते हैं, क्योंकि पाई बॉन्ड कौन बनाता है सर? हाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं, शुद्ध देसी पी या डी ऑर्बिटल। तो यहाँ पे आप बोलोगे सर वैलेंस बॉन्ड पेयर इसके टोटल चार आ गए। अच्छा एक और ट्रिक, अगर बॉन्ड पेयर काउंट करने में कभी दिक्कत आए तो साइड में कितने एटम चिपके हैं इससे डायरेक्टली उसको गिन लो, एक दो तीन चार, तो बॉन्ड पेयर हो गया चार। लोन पेयर की बात करें तो सेंट्रल एटम पे लोन पेयर कितना है सर? जीरो, इसका मतलब वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन पेयर हो गया चार, तो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा P double bond O, O negative, O negative, O negative. आगे बढ़ते हैं सर, इसके बाद ये इस तरीके से, और अगर कभी नेगेटिव चार्ज हो और सेंट्रल एटम ना हो, ऑक्सीजन या टर्मिनल एटम ऑक्सीजन ना हो, जैसे कि PCl6 negative, तो इस केस में नेगेटिव चार्ज फास्फोरस को ही दे देंगे, इसके पास छह इलेक्ट्रॉन होंगे और सॉल्व कर देंगे। आगे ऑक्सो एसिड्स की अगर हम बात करें तो ऑक्सो एसिड्स क्या होता है सर, याद रखिएगा ऑक्सो एसिड ऐसे कंपाउंड होते हैं जिसमें एसिडिक हाइड्रोजन, जिसमें acidic H is directly attached to oxygen. ऐसे कोई भी एसिड जिसमें एसिडिक हाइड्रोजन अटैच्ड है ऑक्सीजन से, उसको हम ऑक्सो एसिड्स कहते हैं। ऑक्सो एसिड्स का स्ट्रक्चर थोड़ा सा हम देखेंगे, ध्यान दीजिएगा। अगर हम नॉर्मल ऑक्सो एसिड्स के स्ट्रक्चर की बात करें, अभी नॉर्मल एसिड्स की बात करें, बाकी आप जिसमें दो दो क्या कहते हैं बॉन्ड्स होते हैं, जिसमें दो दो सेंट्रल एटम होंगे, वैसे ऑक्सो एसिड हम पी ब्लॉक के अंदर कवर करेंगे, बट यहां पे हम इसकी बात कर लेते हैं। एसिडिक हाइड्रोजन अगर है अटैच्ड ऑक्सीजन से, तो उस एसिड को हम ऑक्सो एसिड कहते हैं या ऑक्सी एसिड भी कह दिया जाता है। इन एसिड की अगर हम बात करें, इन एसिड का स्ट्रक्चर किस तरीके से बनाया जाता है, ध्यान से सुनिएगा। ऐसे एसिड्स के लिए आपको क्या करना है सर, पहले हैशटैग आरबीआई, सबसे पहला पॉइंट आप क्या करेंगे, आ, जितने हाइड्रोजन हैं उनको सेंट्रल एटम से OH बॉन्ड के थ्रू, सेंट्रल एटम से OH बॉन्ड बना के जोड़ेंगे, बनाकर जोड़ेंगे। बस जितने ऑक्सीजन है उतने OH बॉन्ड बनाना पड़ेगा सर आपको, जितने ऑक्सीजन या जितने हाइड्रोजन है, दोनों चीजें होनी चाहिए, है ना। अगर हाइड्रोजन ही कम हो गया तो नहीं कर सकते। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में जो मिनिमम आएगा, है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में जो मिनिमम होगा, तो मैं लिख देता हूं मिनिमा ऑफ, मिनिमा ऑफ ऑक्सीजन का नंबर या हाइड्रोजन का नंबर, इतना हम OH बॉन्ड बनाएंगे सर, बना ही देंगे, सीधा बना देंगे डायरेक्ट, देखेंगे नहीं सर, आंख बंद करेंगे OH bond, OH bond, OH bond. इसमें एक पॉइंट और याद रखना जिसमें सभी बच्चे गलती करते हैं, अगर फास्फोरस का ऑक्सो एसिड आया तो फास्फोरस के ऑक्सो एसिड में oxo acid of phosphorus, oxo acid of phosphorus, सबसे पहला काम है एक पी डबल बॉन्ड ओ जरूर बनाए, जरूर बनाए, उसके बाद ऊपर वाले नियम को फॉलो करें। जैसे दो एग्जाम्पल ले लेते हैं सर। सबसे पहला एग्जाम्पल हम ले लेते हैं आपका H2SO4। अब H2SO4 में तुम बताओ ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में मिनिमम वैल्यू किसकी है, हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन कितने हैं, दो। तो आप क्या करोगे, पहले सल्फर लिख लो, एक दो तीन चार पांच छह, छह इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस सेल में, यस सर। आपके पास दो हाइड्रोजन है तो दो OH बना दो, एक OH दो OH। बाकी कितने ऑक्सीजन बच गए, दो। ऑक्सीजन को अपनी वैलेंसी सेटिस्फाई करने के लिए डबल बॉन्ड बनाना पड़ता है सर, या तो डबल बॉन्ड बनाएगा या तो एक इससे बना लिया एक हाइड्रोजन से बना लिया, ये भी कर सकता है, पर हाइड्रोजन तो है नहीं, तो आप यहाँ पे बाकी कर देंगे double bond O double bond O, इस तरीके से। अब यहाँ पे आप टोटल एटम जो इससे डायरेक्टली अटैच है वो चार है, तो इसका स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल हो जाएगा, सल्फर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, इधर OH, इधर OH।
आगे चलते हैं सर। वहीं लेकिन अगर हम इसकी बात करें कि अगर फॉस्फोरस का ऑक्सो एसिड होता है, एक एग्जांपल लेता हूं एच थ्री पी ओ थ्री, मैं इस तरीके से लेता हूं sir H three P O three, तो तुम यहां पे देख के खुश हो जाओगे, बोलोगे यूरेका यूरेका, तीन ऑक्सीजन तीन हाइड्रोजन ओएच बॉन्ड बना दो। लेकिन नहीं सर, सब्र कीजिए, फॉस्फोरस के ऑक्सो एसिड में कभी भी ऐसे तीन बॉन्ड नहीं बनाए जाते हैं। फॉस्फोरस के ऑक्सो एसिड में सबसे पहले पांच इलेक्ट्रॉन फॉस्फोरस को चिपकाओ, एक दो तीन चार पांच, और सबसे पहला काम, अरे कुछ मत देखो यार, सबसे पहले पी डबल बॉन्ड ओ बना दो, बनाओ ही सर, इसके बाद ही कुछ। फिर एक ओ एच, एक ओ एच, ओहो सर अब तो ऑक्सीजन ही खत्म हो गया, और जब ऑक्सीजन ही खत्म हो गया तो अब एक हाइड्रोजन बच रहा है, इसको डायरेक्टली अटैच कर दो। इसी के लिए कहा जाता है कि फॉस्फोरस के ऑक्सो एसिड में आपने सुना होगा कि जितने ऑक्सीजन होते हैं उससे एक कम ही एसिडिक H plus हो सकता है, उससे ज्यादा तो हो ही नहीं सकता। तो इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा सर? इसका स्ट्रक्चर होगा पी डबल बॉन्ड ओ, इधर OH, इधर OH, इधर H। याद रखना, एक और मजेदार बात बता दूं, ऐसे एसिड्स पे जितने भी XH मतलब PH bond होते हैं वो सभी किसका काम करते हैं सर? वो सभी काम करते हैं रिड्यूसिंग एजेंट का। तो जितने PH bond होंगे उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट फॉस्फोरस का एसिड होगा। अगर फॉस्फोरिक एसिड की बात करें एच थ्री पी ओ फोर, उसमें एक भी OH बॉन्ड नहीं होता तो वो रिड्यूसिंग एजेंट नहीं होता है सर। खैर आगे आते हैं, ये बात आपको समझ गई। यहाँ पे भी ऑक्सीजन का जलवा है सर, है ना, यहाँ पे भी ऑक्सीजन का जलवा है। फिर हम बात करेंगे किसकी, रेजोनेंस की। अगर हम इनऑर्गेनिक वाले रेजोनेंस की बात करें, जो इनऑर्गेनिक में रेजोनेंस होता है, तो हम सीधा सीधा लिखते हैं कि ऐसा मॉलिक्यूल, ऐसा मॉलिक्यूल जिसका more than one structure possible है, more than one structure possible है, ऐसा कोई भी मॉलिक्यूल जिसका एक से ज्यादा स्ट्रक्चर पॉसिबल है उसको रेजोनेंस की कैटेगरी में हम डाल देते हैं। और रेजोनेंस की कैटेगरी से हमें क्या क्या सीखना है ये सुनना। रेजोनेंस एक ऐसा इफेक्ट है जो एवरेजिंग आउट करता है। रेजोनेंस का काम क्या है सर? रेजोनेंस का काम क्या है सर? रेजोनेंस एवरेज आउट करता है सर, एवरेज आउट। किन किन चीजों को एवरेज आउट करता ये भी सुनिए ध्यान से। अगर हम रेजोनेंस की बात करें तो रेजोनेंस से पहले मैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की एक बड़ी शानदार बड़ी शानदार रिलेशन आपको बता रहा हूं, उसको ध्यान से सुनिएगा। कभी भी अगर आपसे कोई पूछे बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर का मतलब क्या होता है? नंबर ऑफ एवरेज बॉन्ड, है ना। बॉन्ड ऑर्डर का मतलब होता है number of average bond between two atoms, number of average bonds between two atom. अगर कभी भी आपको बॉन्ड ऑर्डर निकालना हो, वो number of average bond between two atoms होता है। उसको निकालने कई सारे तरीके, तो याद रखिए बॉन्ड ऑर्डर जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। पूरा लिख देता हूं, बॉन्ड ऑर्डर जिसको हमने बीओ बोला, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड स्ट्रेंथ के, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड स्ट्रेंथ के, और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड लेंथ के।
तो रेजोनेंस क्या करता है सर, इन सबको एवरेज आउट कर देता है, बॉन्ड लेंथ को एवरेज आउट कर देगा, बॉन्ड ऑर्डर को एवरेज आउट कर देगा, हर चीज को एवरेज आउट करने का काम है इसका, हर चीज को एवरेज आउट करने का काम है sir. Everything is being average out by bond resonance. Resonance से बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। कभी भी अगर आपसे पूछे रेजोनेंस से बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालेंगे सर, तो आप बोलोगे बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला होता है किसी भी स्ट्रक्चर में total bond, total number of bonds upon sigma bond, number of sigma bond. दो सेम टाइप के एटम के बीच में टोटल बॉन्ड कितने बन रहे हैं डिवाइडेड बाय सिग्मा बॉन्ड कितने, ये डायरेक्टली आपको निकाल के क्या दे देगा सर, ये आपको डायरेक्टली बॉन्ड ऑर्डर निकाल के दे देगा, डायरेक्टली निकाल के बॉन्ड ऑर्डर दे देगा सर। इसके बाद हम आगे आते हैं बॉन्ड पैरामीटर्स की बात कर लेते हैं। अभी आपने देखा बॉन्ड लेंथ की थोड़ी सी चर्चा की। बॉन्ड लेंथ क्या होता है सर, तो distance between two bonded atom, two bonded atom, ठीक है, दो बॉन्डेड एटम के बीच के डिस्टेंस को हम बॉन्ड लेंथ बोलते हैं। बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे, साइज ऑफ एटम पे। अगर मान लो एटम ही छोटा छोटा है तो उनके बीच का डिस्टेंस भी छोटा होगा, अगर एटम बड़ा है तो उनके बीच का डिस्टेंस भी बड़ा होगा सर। फिर बॉन्ड एंथैल्पी, बॉन्ड एंथैल्पी को हम क्या बोलते हैं सर, बॉन्ड तोड़ने में लगने वाली एनर्जी को बॉन्ड एंथैल्पी कहा जाता है। क्या बोलते हैं सर, बॉन्ड ब्रेक करने में, बॉन्ड ब्रेक करने में लगने वाली एंथैल्पी, लगने वाली एंथैल्पी। या फिर मैं अंग्रेजी में बोलूं तो इंग्लिश में मैं क्या बोलूंगा सर, द एंथैल्पी और energy required to break a bond of a particular element या particular compound is called bond enthalpy. और यहां पे मैं बस आपको एक धोमका बताऊंगा सर, जैसे धोखा होता है ना, तो हम धोखा नहीं पढ़ते, हम धोमका पढ़ते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। एक धोमका बताऊंगा जो याद रखना, ये वेरी इंपॉर्टेंट है सर, डायरेक्ट सवाल है, मैं अभी बता दे रहा हूँ, डायरेक्ट सवाल है JEE Main का सवाल। वो क्या है सर कि अगर हम बॉन्ड एंथैल्पी की बात करें या बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी, दोनों एक ही बात है। तो अगर हम हैलोजेंस की बात करें तो याद रखना Cl2 का सबसे ज़्यादा होता है, इसके बाद Br2 का होता है, इसके बाद F2 का सब होता है और फिर आता है I2। This is very very important sir, this order is very very important, the most important order, very very important. बहुत ही इंपोर्टेड है सर, कहाँ से इंपोर्ट किया है बताइए, है ना, बहुत इंपोर्टेड है सर, बहुत। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सर, इसको ध्यान रखना। फिर बॉन्ड एंगल की बात करें, बॉन्ड एंगल क्या होता है सर, तो टर्मिनल एटम, दो टर्मिनल एटम प्लस एक सेंट्रल एटम के बीच के एंगल को हम बॉन्ड एंगल बोलते हैं। बॉन्ड एंगल किन किन बातों पर डिपेंड करता है? सबसे पहली चीज जिस पे बॉन्ड एंगल डिपेंड करता है वो है हाइब्रिडाइजेशन। सबसे पहली चीज हाइब्रिडाइजेशन पे डिपेंड करता है। जैसे अगर मान लो कभी भी sp हाइब्रिडाइजेशन है तो बॉन्ड एंगल 180 डिग्री का होगा सबसे ज्यादा, उसके बाद sp2 में, उसके बाद sp3 में।
फिर अगर हम बात करें हाइब्रिडाइजेशन अगर सेम है, हाइब्रिडाइजेशन क्या है सर, अगर हाइब्रिडाइजेशन जो है वो सेम हो गया तब बॉन्ड एंगल डिपेंड करता है लोन पेयर पे। किस पे डिपेंड करता है सर, लोन पेयर पे। इसमें क्या होता है sir, number of lone pair ज्यादा, नंबर ऑफ लोन पेयर ज्यादा, बॉन्ड एंगल बी ए लिख देता हूं, बॉन्ड एंगल कम। जैसे एग्जांपल के लिए अगर हम बात करें तो तीन मॉलिक्यूल लेते हैं, एक C H four, hydrogen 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 hydrogen. दूसरा मॉलिक्यूल ले लेते हैं आपका एन एच थ्री, एक lone pair, hydrogen hydrogen hydrogen, और एक मॉलिक्यूल और ले लेते हैं सर आपका एच टू ओ, तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन। आप देखेंगे इसमें बॉन्ड एंगल जो है ये 109 डिग्री 28 मिनट का है, मतलब एग्जैक्ट परफेक्ट टेट्राहेड्रल का। अमोनिया के अंदर जो बॉन्ड एंगल होता है ये बॉन्ड एंगल 104 डिग्री का होता है, ओ सॉरी, अमोनिया के अंदर जो बॉन्ड एंगल होता है ये 107 डिग्री का होता है सर। वहीं पानी के अंदर ये बॉन्ड एंगल और कम हो जाता है क्योंकि पानी के पास दो लोन पेयर होते हैं, तो ये बॉन्ड एंगल और कम हो जाता है, ये 104.5 डिग्री इसका हो जाता है सर। तो ये बात हो गई बॉन्ड एंगल की, ठीक है। अगर ये है तो इस तरीके से, बाकी और एक आधा केस होता है, बाकी केस ये होता है कि अगर मान लो सब कुछ सेम है, क्या है सर, अगर सब कुछ सेम है, जैसे हाइब्रिडाइजेशन सेम, हाइब्रिडाइजेशन क्या है sir, same, number of lone pair ये भी सेम, फिर क्या डिफरेंट होगा सर, सेंट्रल एटम डिफरेंट है, टर्मिनल एटम सेम। क्या लिखा मैंने, central atom different, terminal atom same. इस केस में क्या होगा सर, मैं अगले पेज पे ले लेता हूं उसको, है ना, मैं अगले पेज पे ले लेता हूं। क्या बोला मैंने, ध्यान से देखिए, hybridization same, number of lone pair, LP लिख दूं लोन पेयर तो, number of lone pair same, फिर आ, आपका terminal atom same, central atom different, और यहां पे लोन पेयर जो है नॉन जीरो होना चाहिए सर, कम से कम एक लोन पेयर तो होना ही चाहिए। अब इस केस में देखो सेंट्रल एटम डिफरेंट है तो सीधा याद रखना बॉन्ड एंगल जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, बॉन्ड एंगल जो है वो डिपेंड करेगा सेंट्रल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ सेंट्रल एटम जितनी ज्यादा बॉन्ड एंगल उतना ज्यादा, सीधा सीधा आंसर है सर, सेंट्रल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितना ज्यादा बॉन्ड एंगल उतना ज्यादा। फिर अगर हम यहीं पे आ जाए सर, किस पे, इसी के साथ अगर हम आ जाए कि यहाँ पे हमें टर्मिनल एटम डिफरेंट है, ये सारी बातें सेम है, टर्मिनल एटम डिफरेंट है और सेंट्रल एटम सेम है सर, तो इस केस में भी जो बॉन्ड एंगल है, इस केस में भी जो बॉन्ड एंगल है ये प्रोपोर्शनल होगा, लेकिन इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ आपके टर्मिनल एटम के। डायरेक्टली ऐसे सवाल किए जा सकते हैं, डायरेक्टली ऐसे सवाल किए जा सकते हैं सर। तो ये बात हो गई बॉन्ड एंगल की। जैसे एक सवाल है, देखो सवाल हमसे पूछा था compound that has the largest H M H bond angle, जहां पे एम जो है ये सारे कंपाउंड है, ये भी 2020 का सवाल है, ये ऑप्शन ए है, ये ऑप्शन बी है, ये ऑप्शन डी है सर। अब बताओ इसमें बॉन्ड एंगल, तो आप सीधा सीधा आंसर कर सकते हो सर। देखो इसका बॉन्ड एंगल अभी देखा था 109 डिग्री 28 मिनट, इसका बॉन्ड एंगल अभी देखा था 160 डिग्री क्योंकि लोन पेयर है। इसकी बात करें तो ये दोनों एक जैसे हैं सर, दोनों के पास ही दो दो लोन पेयर है, लेकिन अब यहाँ पे सेंट्रल एटम डिफरेंट है। तो हमने देखा bond angle is directly proportional to hybridization या bond angle is directly proportional to electronegativity of central atom. तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, इसका बॉन्ड एंगल ज्यादा हो जाएगा। और हमसे पूछा है which of the following compound has largest bond angle, तो लार्जेस्ट का तो आंसर डी हो गया सर, सीधा लार्जेस्ट का तो आंसर क्या हो गया सर, डी हो गया। लेकिन अगर हमें ऑर्डर लिखना है तो ऑर्डर हम लिख सकते हैं सबसे ज्यादा सी एच फोर, उसके बाद एन एच थ्री, उसके बाद एच टू ओ और सबसे छोटा एच टू एस। तो हमने सारे चीजें पीछे जो पड़ी वो देख ली। चलिए इसके बाद आगे आते हैं सर अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है odd electron species. Odd electron species बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। ये कहता है कि अगर कभी कोई ऐसी स्पीसीज आ जाए जिसपे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ही ऑड हो, तब आप क्या करेंगे। तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के केस में ये देख रहे हो, ये फिर हेरा फेरी का एक छोटा सा सीन है जिसमें या हेरा फेरी का एक छोटा सा सीन है जिसमें ये बाबू भाई है और ये बोलता है कि मैं चला जाएगा, तो बोलता है अरे तू जा रे, है ना। तो वैसा ही सीन यहाँ पे भी है। कैसे डिसाइड करेंगे सर कि वो उसको हम, जैसे मान लो ऑड इलेक्ट्रॉन का मतलब सिंगल इलेक्ट्रॉन, अब सिंगल इलेक्ट्रॉन को, अब सिंगल इलेक्ट्रॉन को हम लोन पेयर काउंट करेंगे कि नहीं। देखो लोन पेयर जैसा है तो नहीं, पर उसको तवज्जो देंगे लोन पेयर जितनी या नहीं देंगे, ये डिपेंड करता है। जैसे एक छोटा बच्चा है, उसको तुम कैसे बात करोगे, किस, है ना, कैसे उसका केयर करोगे, ये डिपेंड उसके पेरेंट पे करता है। तुम देख लेना नॉर्मली, मान लो कोई बहुत बड़े आदमी का छोटा बच्चा है, बड़े आदमी का मतलब कोई आईएएस अधिकारी हो गया या कोई बड़ा डॉक्टर हो गया, तुम्हारे घर में कोई बहुत ही रेस्पेक्टेड आदमी, उसके बच्चे को तुम बहुत प्यार से खिलाओगे, एकदम प्यार से। और वही कोई तुम्हारे आस पड़ोस का बच्चा है जो जिसका भाई रोज तुम्हारे साथ खेलता है, उसको पकड़ के दो थप्पड़ वही चिपका दोगे कहीं पे भी, तो वही सीन है। तो ये डिपेंड किस पे करता है सर, ध्यान से सुनिएगा। अगर टर्मिनल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 या इससे ज्यादा है तो ऑड इलेक्ट्रॉन को लोन पेयर की तरह काउंट कर लेंगे, मतलब होगा नहीं लोन पेयर पर काउंट कर लेंगे, और काउंट कर लेंगे इसका मतलब ये वीएसीपी में आएगा सर, और वीएसीपी में आएगा तो हाइब्रिडाइजेशन में कंट्रीब्यूट करेगा। बाकी किसी केस में अगर टर्मिनल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 से कम है तो तू जा रे, तेरे को काउंट नहीं करेगा रे, ऐसा है ना। जैसे एग्जांपल के लिए अगर हम NO2 की बात करें तो NO2 में जो टर्मिनल एटम है ये ऑक्सीजन है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है 3.5। CF3 की बात करें, CF3 में ये फ्लोरीन है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है 4। CH3 की बात करें, यहाँ पे जो टर्मिनल एटम है वो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है 2.1। तो इन दोनों ही केस में हमने इसको काउंट किया हाइब्रिडाइजेशन में, और यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन sp2 आया, यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन sp3 आया। लेकिन यहाँ पे हमने इसको काउंट नहीं किया तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन sp2 आया, और ये लोन पेयर जो है ये प्योर पी ऑर्बिटल में है, प्योर पी ऑर्बिटल में, जबकि अभी थोड़ी देर पहले ये किसमें था सर, हाइब्रिड ऑर्बिटल में था। तो इस तरीके से हम हाइब्रिडाइजेशन डिसाइड कर लेते हैं। इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो बेंट्स रूल की चर्चा कर लेते हैं। बेंट रूल क्या कहता है सर, सीधी सीधी बात है, दो लाइनें ध्यान रखना, सुन लो मेरी बात ध्यान से। बेंट रूल सीधा ये कहता है कि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम को, वैसे ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है sir, this is not that much important, but Bent rule ये कहता है कि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव वाले एलिमेंट सेंट्रल एटम का वो हाइब्रिड ऑर्बिटल से बॉन्ड करेंगे जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर ज्यादा, इलेक्ट्रोनेगेटिव वाले उससे बॉन्ड करेंगे जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर कम हो, जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर क्या हो सर, जिसका परसेंटेज एस कैरेक्टर कम होगा, कम होगा, ठीक है। जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जो ज्यादा, जैसे शादी में फूफा जी टाइप के लोग जो होते हैं ना, फूफा जी टाइप के लोग, उनको थोड़ा ज्यादा इज्जत देना पड़ता है सर, तो ये वही है सर, ठीक है, ये याद रखना। और अगर हम बात करें लोन पेयर को कहां पे रखेंगे सर, लोन पेयर कहां ऑक्यूपाई करेंगे, जहां परसेंटेज एस कैरेक्टर कम हो। और ये आपको टीबीपी ज्योमेट्री में देखने को मिलेगा। बस टीबीपी में मैंने बोला था ना, लोन पेयर को हम हमेशा एक्सियल पे, इक्विटोरियल पे रखते हैं, है ना, इक्विटोरियल पे इसी कारण से रखते हैं। फिर एक फॉर्मूला इसको भी देख लो, जैसे मान लो यहाँ पे ये बोरोन का एक कंपाउंड बना है B F C L B R. अब बोरोन का आप बोलोगे इसका हाइब्रिडाइजेशन तो sp2 है, sp2 में परसेंटेज एस कैरेक्टर तो सभी का फिक्स है सर, और परसेंटेज एस कैरेक्टर फिक्स नहीं होता है सर। कब? जब टर्मिनल एटम डिफरेंट हो जाए। अगर सारे टर्मिनल एटम फ्लोरीन होते तो फिक्स हो जाता, सारे टर्मिनल एटम ब्रोमीन होते तो फिक्स हो जाता, बट यहाँ पे ऐसा नहीं होगा सर। इस केस में ये बदलेगा और बदलने के कारण आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान से देखिए, इस केस में बदलेगा और बदलने के कारण आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वहां परसेंटेज एस कैरेक्टर कम करना पड़ेगा सेंट्रल एटम का। तो बोरोन का परसेंटेज एस कैरेक्टर इस बॉन्ड में कम हो जाएगा, बोरोन का परसेंटेज एस कैरेक्टर इस बॉन्ड में मैक्सिमम हो जाएगा सर, इस बॉन्ड में मैक्सिमम हो जाएगा क्योंकि इसके लिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मिनिमम है। फिर अगर किसी भी बॉन्ड एंगल की बात करें, कॉस थीटा, ये बॉन्ड दो बॉन्ड पेयर के बीच का एंगल है, कॉस थीटा, इसका फॉर्मूला होता है S upon S minus one, P minus one upon P, यहाँ पे एस क्या है परसेंटेज एस कैरेक्टर, पी क्या है परसेंटेज पी कैरेक्टर। फिर एक रूल होता है ड्रैगो रूल। ड्रैगो रूल क्या होता है सर, कुछ ऐसे कंपाउंड होते हैं जिसका कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता है, तो ये आपको पी ब्लॉक में देखने को मिलता है, है ना। तो पी ब्लॉक में ग्रुप 15 और ग्रुप 16 के हाइड्राइड्स की अगर हम बात कर लें, इसकी बात कर लें सर इनके हाइड्राइड्स की, तो इनके हाइड्राइड में ये टोटल हाइड्राइड है N S three, P H three, ठीक है, A S S three, S B S three, H two O, H two S, H two S E, H two T. इनकी अगर हम बात करें तो इनमें आप देखेंगे कि इन दोनों का तो हम बोलते हैं कि इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन होता है, इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन है और इनका हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, बाकी इन सभी का नो हाइब्रिडाइजेशन। याद रखना, कभी आपसे सवाल पूछे नो हाइब्रिडाइजेशन का तो ये कंपाउंड आपको याद रखना है। इनके पीछे का रीजन क्या है सर? रीजन हम सिंपल ये देते हैं कि इनका बॉन्ड एंगल जो है ना, इन सभी का बॉन्ड एंगल जो है वो लगभग लगभग 90 डिग्री के आसपास होता है। बॉन्ड एंगल इन सभी का bond angle almost equal to 90 degree के आसपास होता है। 90 डिग्री के बॉन्ड एंगल होने के कारण हम बोलते हैं यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन नहीं हुआ होगा, प्योर पी ऑर्बिटल सी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। फिर हम आगे चलते हैं सर, इसके बाद अगर हम बात करें, एक सवाल कर लेते हैं, देखो ध्यान से कि the oxide of which of the following contains an odd electron at nitrogen atom. तो इसमें से ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज कौन सी है सर बताइए। तो ऐसा कोई भी स्पीसीज जिसके पास total number of electron odd हो, that is called an odd electron species. और आपको सामने ही दिख रहा है, अभी हमने NO2 देखा था। याद रखना एक बात और, NO2 का एक कलर भी होता है सर, दैट इज ब्राउन, है ना, ये ब्राउन कलर का कंपाउंड होता है सर, वेरी इंपॉर्टेंट। तो NO2 is brown colour compound, तो ये ब्राउन हो गया सर।
आगे बढ़ते हैं, JEE Main 2022 का आया हुआ सवाल। फिर हम बात करते हैं सर किसकी, फिर आगे हम चर्चा करेंगे सर डाइपोल मोमेंट की। अगर डाइपोल मोमेंट की बात करें तो डाइपोल मोमेंट हमें क्या बता के देता है, पोलैरिटी ऑफ अ कंपाउंड और एक वेक्टर क्वांटिटी है। डाइपोल मोमेंट म्यू इस तरीके से डिनोट करते हैं, जो कि किसके बराबर होता है सर, क्यू इंटू डी, जहां पे क्यू इंटू डी, ठीक है। अगर ये हम बात करें तो ये इसका फॉर्मूला मतलब इसका मैग्नीट्यूड हमें देता है, जहां पे क्यू क्या है sir, charge on any one of species, charge on any one of species, any one of the species, any one species, किसी एक स्पीसीज का चार्ज ले लो और ये साइन मैग्नीट्यूड लेते हैं केवल। और डी क्या है sir, distance between two species, distance between two species, two species या टू एटम कह लो इन अ बॉन्ड है, तो ये आपको डाइपोल मोमेंट देता है। इसका डायरेक्शन हमेशा किधर होता है सर, तो याद रखिएगा इसका डायरेक्शन हमेशा कहां से कहां होता है, तो लेस ईएन से less electronegative to more electronegative, more electronegative. Dipole moment की अगर हम बात करें तो डाइपोल मोमेंट पे दो तीन बात आपको हमेशा बहुत ही ध्यान से सुनना है, समझना है, वो ये है कि सर दो तरह की चीजें होती हैं, हैशटैग आरबीआई। एक तो होता है बॉन्ड की पोलैरिटी, एक तो होती है बॉन्ड की पोलैरिटी और दूसरा होता है मॉलिक्यूल की पोलैरिटी। दूसरी चीज क्या होती है सर, मॉलिक्यूल की polarity, bond polarity and molecule polarity. Bond की पोलैरिटी अगर कभी भी जज करनी हो तो सीधा सीधा हम बॉन्ड के अंदर डेल्टा ईएन निकाल लेते हैं, delta EN of bonded atom. अगर इन दोनों एटम के बीच में डेल्टा मतलब एटम्स के बीच में, एलिमेंट के बीच में डिफरेंट डेल्टा ईएन है या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंट है तो बॉन्ड्स हमेशा पोलर होंगे। If delta EN not बराबर जीरो, इसका मतलब बॉन्ड जो है वो कैसा होगा सर, बॉन्ड पोलर होगा सर। अगर कभी भी डेल्टा ईएन बराबर जीरो आ जाए तो आप बोलेंगे बॉन्ड नॉन पोलर होगा सर। बॉन्ड कैसा होगा सर, नॉन पोलर। ये बात आपको ध्यान रखना है। बॉन्ड की पोलैरिटी की चर्चा है सर, ये पोलैरिटी किसकी है सर, ये बॉन्ड की पोलैरिटी की हमने डिस्कशन किया। वहीं अगर हमें मॉलिक्यूल की पोलैरिटी की बात करनी हो तो मॉलिक्यूल की पोलैरिटी बॉन्ड की पोलैरिटी से थोड़ी अलग होती है। मॉलिक्यूल की पोलैरिटी के लिए हम क्या करते हैं सर, वेक्टर सम निकालते हैं। क्या निकालते हैं, vector sum of all mu, सभी डाइपोल्स का वेक्टर सम निकाल लेते हैं। और अगर ये वेक्टर सम जीरो आ जाए, अगर ये वेक्टर सम जीरो आ जाए मतलब कि म्यू नेट जो है ये अगर जीरो आ जाए, ये अगर जीरो आ जाए तो मॉलिक्यूल को हम बोलेंगे एनपी, बोले तो नॉन पोलर। और अगर म्यू नेट नॉन जीरो आ जाए, म्यू नेट नॉन जीरो आ जाए तो हम मॉलिक्यूल को बोलेंगे कि मॉलिक्यूल पोलर है सर, मॉलिक्यूल पोलर है सर। इसमें एक आरबीआई आपको दे देता हूं, अगर कभी भी तुम्हें अपने लाइफ में परफेक्ट मॉलिक्यूल देखने को मिले, परफेक्ट मॉलिक्यूल का मतलब क्या होता है सर, सुन लो ध्यान से।
परफेक्ट मॉलिक्यूल का मतलब ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें कोई लोन पेयर नहीं हो, जिसमें लोन पेयर की संख्या जीरो हो और टर्मिनल एटम सभी के सभी सेम हो, ऐसे मॉलिक्यूल की को हम परफेक्ट मॉलिक्यूल बोलते हैं। और इनके लिए म्यू नेट बिना निकाले बोल देना जीरो। इनको कई बारी हम सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल भी बोल देते हैं, इनके लिए हमेशा म्यू नेट जीरो आएगा ऑलवेज सर। ठीक है, एक सवाल कर लेते हैं सर, JEE Main का एक सवाल है, देखो 2022 का न्यूमेरिकल आंसर टाइप है। सवाल यह है कि among BeF2, BeF3, H2O, NH3, CCl4, HCl, the number of molecule with non zero net dipole moment, किसका net dipole moment non zero है, जीरो नहीं है। इसकी अगर हम बात करेंगे सर, इसकी अगर हम बात करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा, देख लो BeF2 की बात करते हैं तो BeF2 में आप पाएंगे कि सर सभी टर्मिनल एटम, BeF2 की बात कर लेते हैं, BeF2 में पाएंगे आप सभी टर्मिनल एटम सेम है, terminal atom same, terminal atom same, terminal atom same, terminal atom same और टर्मिनल एटम सेम। ठीक है सर, इसमें तो टर्मिनल एटम की बात ही नहीं है, ये दो मॉलिक्यूल है तो ये सीधा ही पोलर हो गया सर, हटाओ उसको। सभी में टर्मिनल एटम सेम है सर, बस लोन पेयर अब चेक कर लेना, इसके पास लोन पेयर जीरो, इसके पास लोन पेयर जीरो, इसके पास लोन पेयर दो, इसके पास लोन पेयर एक, इसका मतलब ये पोलर, ये पोलर और ये पोलर, इसके पास लोन पेयर जीरो, ये पोलर नहीं। तो आपसे पूछा है कि कितने मॉलिक्यूल होंगे with non zero dipole moment, non zero dipole moment के साथ आंसर हमारा आ गया, टोटल कितने मॉलिक्यूल हो गए सर, तीन। और ये मॉलिक्यूल कौन कौन से हैं, एक तो एच टू ओ है, दूसरा एन एच थ्री है, तीसरा एच सी एल है। हमने कुछ मेहनत नहीं की सर, सीधा आरबीआई लगाया। क्या बोला कि आप निकाल लो लोन पेयर कितने हैं, अगर लोन पेयर नॉन जीरो है तो सीधा। अच्छा, आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर कभी लोन पेयर मान लो, मान लो किसी केस में लोन पेयर जो है, मान लो किसी केस में लोन पेयर जो है वो जीरो नहीं है, तो भी मॉलिक्यूल नॉन पोलर हो सकता है क्या? हाँ सर, ऐसे केसेस हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें तो XeF2, XeF2 के पास कितने, तीन लोन पेयर हैं सर, लोन पेयर की बात करें तब भी ये नॉन पोलर है sir, it is non polar. फिर XeF4, XeF4 के पास दो लोन पेयर है, तब भी ये नॉन पोलर है सर। फिर अगला एग्जाम्पल, अगला एग्जाम्पल आप याद रखना, एक XeF5 नेगेटिव, इसके पास टोटल कितने लोन पेयर हैं, दो, तब भी ये नॉन पोलर है सर। एक स्ट्रक्चर जो मेरा मन कर रहा है यहाँ पे बता दूं, एक स्ट्रक्चर होता है याद रखना XeF6। XeF6 की बात करें सर तो इसको ध्यान से सुनिएगा बड़े ही। XeF6 में क्या होता है sir, number of bond pair जो होता है वो छह, नंबर ऑफ लोन पेयर जो होता है वो एक होता है। ऐसा कभी भी केस आए, चाहे XeF6 आ जाए चाहे IF6 नेगेटिव आ जाए, इस केस में आप याद रखेंगे शेप जो होता है वो आपकी एनसीईआरटी कहती है कि ये डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल होता है सर। वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्ट सवाल आएगा, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल, ये डायरेक्ट सवाल है सर, सीधा सीधा शेप, इनमें से कौन डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल है। चलिए इसके बाद चलते हैं सर, हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं किसकी, बैक बॉन्डिंग की। बैक बॉन्डिंग की बात करें सर, बैक बॉन्डिंग की, तो बैक बॉन्डिंग क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। बैक बॉन्डिंग हमें तब देखने को मिलता है जब आपस में क्या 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 कंडीशंस है बैक बॉन्डिंग की, पहले उसको समझ लेते हैं। बैक बॉन्डिंग की, के लिए अगर हम बात करें तो हमारे पास सबसे पहले एक डोनर एटम होगा, एक एक्सेप्टर एटम होगा। डोनर एटम कौन सा एटम, जो इलेक्ट्रॉन देगा। एक्सेप्टर एटम कौन सा एटम, जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा। तो बैक बॉन्डिंग देखने को कब मिलता है सर, जब इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो गई, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी के केस में हमें देखने को मिलता है।
डोनर एटम की खासियत क्या होनी चाहिए? उसके पास लोन पेयर होना चाहिए। डोनर एटम पीरियड 2 या पीरियड 3 का होना चाहिए। एक्सेप्टर एटम के पास वेकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए और ये भी पीरियड 2 या पीरियड 3 का होना चाहिए। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट शर्त है बैक बॉन्डिंग की कि सर एटलीस्ट एक तो पीरियड 2 का होना ही चाहिए। ये पीरियड 2 का हो तो ये पीरियड 2 पीरियड 3 का चलेगा, ये पीरियड 2 का हो तो ये पीरियड 2 पीरियड 3 का चलेगा। दोनों ही पीरियड 3 के हो तो अच्छी बैक बॉन्डिंग नहीं होगी, नेग्लिजिबल बैक बॉन्डिंग होगी। फिर अगला पॉइंट याद रखना, जो, जो भी बैक बॉन्डिंग होते हैं वो पाई डेटिव बॉन्ड होता है, मतलब pi coordinate bond. All back bonds are pi coordinate bond, all back bonds are pi coordinate bond. और याद रखिएगा पाई बॉन्ड तभी बनता, मतलब बैक बॉन्ड तभी बनता है जब ऑलरेडी कोई बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा हो दो एटम के बीच में। अगर ऑलरेडी बॉन्ड एग्जिस्ट नहीं कर रहा तो बैक बॉन्ड जैसी कोई चीज नहीं होती है। फिर बैक बॉन्ड को हम बीबी बोल देते हैं ना, बीबी। तो अब हम देखेंगे बीबी के इफेक्ट, बैक बॉन्डिंग के इफेक्ट। तो लिखिए इफेक्ट ऑफ बीबी। तो आप बोलोगे सर अभी तो आपकी शादी हुई नहीं, आपको कैसे पता है बैक बॉन्डिंग मतलब बीबी के इफेक्ट? देख लेते हैं सर थोड़े बहुत। सबसे पहला BB decreases Lewis acid and basic character, Lewis acidic या Lewis acid and Lewis acidic as well as basic character, ये दोनों ही कैरेक्टर को डिक्रीज करता है सर, चाहे एसिडिक हो चाहे बेसिक हो, दोनों ही कैरेक्टर को ये डिक्रीज करता है, एसिडिक कैरेक्टर भी और बेसिक कैरेक्टर को भी डिक्रीज करता है सर। दूसरा पॉइंट, बैक बॉन्डिंग के कारण, सुनिएगा ध्यान से, बैक बॉन्डिंग के कारण एक तो Lewis acid basic character decrease हो गया। बैक बॉन्डिंग के कारण क्या क्या होता है सर? बॉन्ड ऑर्डर हमेशा बढ़ता है, बॉन्ड लेंथ हमेशा कम होती है और बॉन्ड स्ट्रेंथ हमेशा बढ़ती है। ये ऑर्डर हमने पहले भी देख चुका है कि bond order is directly proportional to bond strength, inversely proportional to bond length. तो अगर ये बढ़ा तो ये कम होगा, ये बढ़ जाएगा। तीसरा पॉइंट सर, बैक बॉन्डिंग के कारण, बीबी के कारण आपका बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल जो है ये दो चीज हो सकता है सर, या तो इट में इंक्रीज, या तो ये बढ़ जाएगा और रिमेन्स सेम, कभी डिक्रीज नहीं होगा सर, और रिमेन्स सेम, या तो ये बढ़ जाएगा या सेम रहेगा सर। अच्छा इंक्रीज कब करेगा सर? तो इंक्रीज तब करेगा जब डोनर एटम आपका सेंट्रल एटम हो। इंक्रीज कब करेगा सर? जब डोनर एटम, डोनर एटम हाइब्रिडाइज्ड हो। डोनर एटम क्या हो सर? हाइब्रिडाइज्ड। अगर डोनर एटम हाइब्रिडाइज्ड है तो बॉन्ड एंगल इंक्रीज कर जाएगा सर, याद रखिएगा, ठीक है। अगला तीसरे में बैक बॉन्डिंग के कारण अगर हम चेंज इन हाइब्रिडाइजेशन देखें तो हाइब्रिडाइजेशन के साथ भी यही सेम कहानी है, it may change और not, it may change और नॉट, है ना, it may change और नॉट. चेंज हो भी सकता है और नहीं भी। चेंज कब होगा सर? फिर से यही वाली बात याद रखिएगा कि अगर डोनर एटम हाइब्रिडाइज्ड है तो बॉन्ड तो हाइब्रिडाइजेशन बदल जाएगा, अगर डोनर एटम हाइब्रिडाइज नहीं है तो हाइब्रिडाइजेशन नहीं बदलेगा सर। और इसके दो केस बहुत इंपॉर्टेंट, उसको मैं यहाँ बना देता हूँ, फिर आगे चलते हैं सर। इसके दो केस बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, बैक बॉन्डिंग के दो केस। एक तो होता है जैसे एस आई एस थ्री है ना, जैसे देखो N S I H three, अब यहाँ पे लोन पेयर है सर, ये डोनर एटम कौन सा है? सेंट्रल एटम है। सेंट्रल एटम के पास इलेक्ट्रॉन है और ये सिलिकॉन को कोऑर्डिनेट करेगा, बैक बॉन्ड करेगा। क्यों? क्योंकि सिलिकॉन के पास वैसे तो ऑक्टेट पूरा है, पर वैकेंट डी ऑर्बिटल के पास इसका मन रहता है कि भैया एक इलेक्ट्रॉन हमको और दे दो, तो इस वजह से यहाँ पे बैक बॉन्डिंग देखने को मिलेगी। और अगर कभी भी बैक बॉन्डिंग वो एटम करे जो ऑलरेडी हाइब्रिडाइज्ड है, देखो ये हाइब्रिडाइज्ड है ना, यस सर, तो बॉन्ड एंगल भी बदलेगा। बॉन्ड एंगल क्या होगा सर, यहाँ पे बढ़ जाएगा, 120 हो जाएगा सर। दूसरी बात, इसका हाइब्रिडाइजेशन भी बदल जाएगा। पहले इसका हाइब्रिडाइजेशन जब हम बैक बॉन्डिंग कंसीडर नहीं कर रहे थे तो हम बोलते हैं इसका हाइब्रिडाइजेशन है एस पी थ्री, तीन बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर। लेकिन अब इसका हाइब्रिडाइजेशन, ये क्योंकि लोन पेयर इधर चला गया तो अब इसका हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा एस पी टू। याद रखिएगा, यही सीधा सीधा नियम आपको याद रखना है। ये आरबीआई बहुत मदद करेगा सर आपको सीधा आंसर टिक करने में। These are few RBIs. ये ये वाली बात जो है ना, ये वाली ये एक मस्त सी आरबीआई है सर, जो बहुत तगड़ी मदद करेगी आपके एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के, बहुत तगड़ी मदद करेगी। बस इतना याद आ जाए आपका आंसर टिक हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं ब्रिज बॉन्डिंग। ब्रिज बॉन्डिंग की बात करें सर तो ब्रिज बॉन्डिंग कब होता है सर? जब बैक बॉन्डिंग का कोई स्कोप ना हो। जब बैक बॉन्डिंग का कोई स्कोप ना हो तो ब्रिज बॉन्डिंग होता है। ब्रिज बॉन्डिंग की अगर हम बात करें तो ब्रिज बॉन्डिंग दो टाइप का होता है, एक इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट, एक इलेक्ट्रॉन रिच। एक इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट और इलेक्ट्रॉन रिच, या फिर आप कह सकते हैं electron precise. Electron deficient bridge bond को हम बनाना बॉन्ड कहते हैं। और ये कब होगा? जब ब्रिज ब्रिज एलिमेंट के पास, मतलब ऐसा एलिमेंट जो ब्रिज पे पड़ रहा है उसके पास लोन पेयर नहीं है। Sir electron rich bridge bond को कभी भी बनाना बॉन्ड नहीं कहते हैं। ये कब होगा सर? जब ब्रिज एलिमेंट के पास लोन पेयर हो। ब्रिज एलिमेंट के पास लोन पेयर है तो वो बनाना बॉन्ड नहीं होगा, ब्रिज एलिमेंट के पास लोन पेयर नहीं है तो वो बनाना बॉन्ड होगा। जैसे इसका सबसे प्यारा एग्जांपल है B two H six diborane. B two H six के स्ट्रक्चर में देखो तो ये एक बोरोन है, इस पे एक हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन इधर से, ये दूसरा बोरोन है, इस पे लगे हुए तीन हाइड्रोजन इधर से। अब होता क्या है कि ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर भी, ये वाले इलेक्ट्रॉन इधर इधर घूमते रहते हैं, ये वाले दो इलेक्ट्रॉन इधर इधर घूमते रहते हैं। तो इस बॉन्ड को अगर आप गौर से देखोगे, इस बॉन्ड को अगर आप गौर से देखोगे तो ये है आपका बनाना बॉन्ड। बनाना बॉन्ड किसको कहते हैं सर? तो थ्री सेंटर मतलब तीन एटम हो और उनके बीच अगर दो ही इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं तो that is called banana bond, that is called a banana bond, ध्यान रखिएगा।
बाकी आप बोलोगे सर एक बार इलेक्ट्रॉन रिच वाला भी एक एग्जांपल दिखा दो सर हमें। अच्छा, बनाना बॉन्ड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है सर अभी भी, क्योंकि तीन एटम के बीच में वैसे नॉर्मली चार इलेक्ट्रॉन होने चाहिए अगर एक एक सिंगल बॉन्ड है, पर यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन होने के कारण ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है सर। इलेक्ट्रॉन रिच या प्रिसाइज ब्रिज बॉन्ड जो होता है, इसके ब्रिज बॉन्ड में आपको थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन ही देखने को मिलेगा। जैसे एग्जांपल के लिए A L C A L two C L six. अब देखो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम से एक सी एल दो सी एल जुड़ा हुआ था, ये तीसरा सी एल, ये एल्यूमिनियम है, इससे एक सी एल दो सी एल तीसरा सी एल। अब ये अपने लोन पेयर कोऑर्डिनेट कर देता है सर, इसके ये इलेक्ट्रॉन इधर इधर नहीं घूमते, ना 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 ना, इसका लोन पेयर कोऑर्डिनेट हो जाता है। बट यहाँ पे बेचारे गरीब हाइड्रोजन के पास तो इलेक्ट्रॉन ही एक है, तो लोन पेयर कहां से होगा, है ना, और वो भी बॉन्डेड है सर। तो इस वजह से कभी भी अगर इसको ब्रिज एलिमेंट को पकड़ो और पूछो भैया तुम्हारे पास लोन पेयर है, अगर उसने बोला ना, इसका मतलब आपको देखने को मिलेगा कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ब्रिज बॉन्डिंग है। फिर अब आते हैं inert pair effect. Inert pair effect कहां पे देखने को मिलता है सर? पी ब्लॉक में। पी ब्लॉक के एलिमेंट में लोअर ग्रुप एलिमेंट मतलब नीचे आने वाले एलिमेंट जो है उनमें क्या होता है, N S two N P one से सिक्स तक का जो कॉन्फ़िगरेशन है उसमें ये एन एस टू वाला इलेक्ट्रॉन इनर्ट हो जाता है। क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन इनर्ट हुए हैं तो इसको इनर्ट पेयर बोल दिया जाता है, रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता। जैसे ये देखो, आप इसको देख के समझ सकते हो, है ना, ये आपका एन पी सिक्स इलेक्ट्रॉन है, एन पी वाले इलेक्ट्रॉन है, ये आपके एन एस टू के दो इलेक्ट्रॉन है। तो ये क्या बोल रहा है, आप अपने साथ मत जोड़िए हमको, हम अलग हैं, है ना, अपने साथ हमको मत जोड़िए, हम अलग हैं, हम रिएक्ट नहीं करेंगे। तो this is inert pair effect. किसमें देखने को मिलता है सर? नीचे वाले एलिमेंट में, इन सभी में। जैसे एग्जाम्पल अगर आपको बताना तो सीधा सीधे लाइन में एग्जाम्पल बोलूं तो थैलियम अपने प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट करेगा, लेड प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में ज़्यादा स्टेबल है, बिस्मथ जो है ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में ज़्यादा स्टेबल है, इनका ये ज़्यादा स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट है। मतलब ये ऐसे तो इस पे टोटल पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं N S two N P three, इस पे चार होते, इस पे तीन होते, बट इनमें सभी में दो दो इलेक्ट्रॉन कम, मतलब एन एस टू वाला इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करेगा बॉन्डिंग में, इसी को इनर्ट पेयर इफेक्ट कहते हैं, और ये लास्ट वाले एलिमेंट के लिए होता है। फिर एक टॉपिक है जिसको कहते हैं मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट। कुछ ऐसे मॉलिक्यूल जो एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तीन रीजन होता है मॉलिक्यूल के एग्जिस्ट नहीं करने का। सबसे पहला होता है unavailability of d orbital in period two element. Period two element पे डी ऑर्बिटल होता ही नहीं है, तो इनकी औकात ही नहीं है ऑक्टेट एक्सपैंड करने की। इसी के लिए आपको देखने को मिलेगा पीरियड टू का एलिमेंट कभी भी एक्सपैंडेड ऑक्टेट का एक्सपैंड एक्सपैंडेड ऑक्टेट नहीं हो सकता, इनका एक्सपैंडेड ऑक्टेट नॉट पॉसिबल हो ही नहीं सकता सर। ये एक्सपैंडेड ऑक्टेट का केस कर ही नहीं सकते क्योंकि इनके पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन भी तो होना चाहिए ना एक्सपैंडेड ऑक्टेट करने के लिए। दूसरा क्या, जैसे एग्जांपल के लिए सर आप देखोगे, आप ये पाएंगे कि आपको देखने को मिलेगा P C L five exist but N C L five जैसी कोई चीज नहीं होती सर। क्यों? क्योंकि भैया पांच बॉन्ड कहां से बनाओगे, तुम्हारी औकात भी तो होनी चाहिए ना पांच बॉन्ड बनाने की नाइट्रोजन, है ना। सेकंड में, सेकंड क्या होता है सर, दूसरा केस क्या है, दूसरा केस है आ, दूसरा केस आप लिख लेंगे steric hindrance. Steric hindrance, steric hindrance के कारण भी बहुत सारे मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ये स्टेरिक हिंड्रेंस क्या होता है, अब ऐसा समझो कि मान लो एक छोटा बच्चा है, उसको हमने दस बाल्टी पकड़ा दी पानी की और बोले जा पानी भर के लेके आ। पाँच साल का बच्चा है, वो ले आ पाएगा? मारेगा पकड़ के तुमको उसी बाल्टी से, हाँ उसी बाल्टी से फेंक फेंक के मारेगा कि अरे हम ही सब काम करा लो, घर का सारा काम मुझे ही करना पड़ता है, है ना। तो ऐसा नहीं हो सकता है सर। ऐसे केस में हम क्या करते हैं, ऐसे केस में हम क्या करते हैं सर, स्टेरिक हिंड्रेंस के केस में कुछ एग्जांपल देख लो। जैसे एग्जांपल के लिए आपको PCl5 तो देखने को मिलता है, है ना, PCl5 exist but PI5 ये एग्जिस्ट नहीं करता। रीजन क्या है सर, स्टेरिक हिंड्रेंस, बहुत बड़े मॉलिक्यूल नहीं स्टेबलाइज कर पाएगा छोटे छोटे एटम। जैसे उसी के तर्ज पे आप देखो SF6 तो देखने को मिलता है बट SCl6 देखने को नहीं मिलता है सर। क्यों देखने को नहीं मिलता? क्योंकि ये स्टेबलाइज ही नहीं कर पाएगा। और तीसरा है हाइड्रोजन की औकात, है ना, तीसरा है sir hydrogen atom and covalency. Hydrogen atom कभी भी डी ब्लॉक डी सबशेल में इलेक्ट्रॉन को जंप नहीं करा पाएगा सर। हाइड्रोजन एटम क्या करेगा सर, डी सबशेल को यूटिलाइज नहीं कर पाता है, डी सबशेल को यूटिलाइज नहीं कर पाता है, कर पाता मतलब बाकी एलिमेंट तो कर लेंगे सर। इसका क्या मतलब है, मैं इसको अगले पेज पे लिख देता हूँ, यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही गड़बड़ आ गया है <laughs> यहाँ पे हैंड राइटिंग कुछ ज़्यादा ही गड़बड़ हो गई है, तो देखिए अगले पेज पे लिख देता हूँ। मैंने क्या बोला सर, हाइड्रोजन एटम जो है ना, मैंने क्या बोला सर, हाइड्रोजन एटम जो है वो क्या करता है सर, डी सबशेल में, सबशेल को बॉन्डिंग में यूटिलाइज नहीं कर पाता, बॉन्डिंग में यूटिलाइज नहीं कर पाता है, या आप कह सकते हो हाइड्रोजन एटम की औकात। और ये कब सर, जब हाइड्रोजन एटम टर्मिनल एटम की तरह काम करे। इसका एग्जाम्पल क्या है, आप देखेंगे PCl5 तो एग्जिस्ट करता है sir, PCl5 exists but PH5 does not, PH5 does not, PH5 exist नहीं करता। रीजन बहुत ही सिंपल सा है, हाइड्रोजन एटम की औकात ही नहीं है कि वो डी सबशेल यूज कर ले फॉस्फोरस का, कर ही नहीं सकता सर। इसी का दूसरा एग्जांपल आप देख लो, जैसे आप देखोगे SF6 exists, SF6 exist करता है, लेकिन एस एफ, अ, लेकिन SH6 ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। SF4 exist करता है लेकिन SH4 exist नहीं करेगा। तो ये सीन है सर, हाइड्रोजन की औकात नहीं होती है एक्साइट कर लेने की। इसके बाद हम आगे चलते हैं सर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पे। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की अगर हम बात करें तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी एक one of the most important concept है इस चैप्टर का। और यहाँ पे हम दो बातें करते हैं, उसको ध्यान से सुनिएगा।
मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में सबसे पहला टॉपिक जो हम पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं LCAO, linear combination of atomic orbital. Linear combination of atomic orbital की अगर हम चर्चा करें तो linear combination of atomic orbital ये कहता है कि दो एटॉमिक ऑर्बिटल जब आपस में मिलते हैं तो दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, दो टाइप के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं। एक बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, क्या है सर? बीएमओ का मतलब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है ना, और इसका मतलब है एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो दो टाइप के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आपको देखने को मिलेंगे। पहला वाला जो बनता है वो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ऑफ वेव से बनता है, जो कि आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है फिजिक्स में। दूसरा वाला डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बनता है। फिर कुछ इंपॉर्टेंट बातें, एक बात और, जितने एटॉमिक ऑर्बिटल मिलेंगे उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे। फिर अगले पॉइंट पे बात करें तो आप यहाँ पे सुनिएगा, मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के कंट्रोल में होते हैं, मतलब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होते हैं। वहीं एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन एटॉमिक ऑर्बिटल में होते थे। एटॉमिक ऑर्बिटल होता था S P D F, molecular orbital होता है sigma S one S, sigma two S, sigma anti bonding one S, sigma anti bonding two S, इस तरीके से, ठीक है। ये एंटी बॉन्डिंग बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स होता है। क्या बोला मैंने? Sigma one S, sigma anti bonding one S, इन सब जगहों पे इलेक्ट्रॉन होता है। मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन दो प्लस न्यूक्लियस से, दो या दो से ज्यादा न्यूक्लियस कंट्रोल करता है, बट एटम का इलेक्ट्रॉन सिंगल न्यूक्लियस कंट्रोल करता है सर, एक ही न्यूक्लियस कंट्रोल करता है। अगर हम जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम में, तो आप जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये पाएंगे कि अप टू 14 इलेक्ट्रॉन, अगर आपको 14 इलेक्ट्रॉन तक भरना है तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी सिग्मा वन एस, फिर सिग्मा एंटी बॉन्डिंग वन एस, फिर सिग्मा टू एस, है ना, फिर सिग्मा टू एस, उसके बाद सिग्मा एंटी बॉन्डिंग टू एस, फिर सिग्मा टू पी, फिर पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई, फिर सिग्मा टू पी जेड, फिर पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई का एंटी बॉन्डिंग, यहाँ पे इसको लिख देता हूँ, यहाँ पे आएगा pi anti bonding two P X बराबर pi anti bonding two P Y, और अंत में आएगा sigma anti bonding two P Z, अंत में आएगा sigma anti bonding two P Z, ठीक है। तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। हमें 20 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज तक ही पढ़ना है। अंत में मैं अभी आपको एक आरबीआई दे दूंगा, आरबीआई आपको सब बता देगा कि छोटे तरीके से आंसर कैसे निकालते हैं। यहां तक बात क्लियर हो गई? ओके सर। फिर हम आगे बात करें, अगर 14 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन कभी भी हो तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस तरीके से होगा। क्या बदलता है सर, मैं आपको बता देता हूँ। चेंज जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इस जगह से। यहाँ पे जो पी में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं वो ऐसे भरे जाते हैं टू वन टू वन, मतलब नीचे पाई ऊपर सिग्मा, फिर पाई एंटी बॉन्डिंग, फिर सिग्मा, टू वन टू वन, है ना। देख लो, इधर लिख देता हूँ सर, इस साइड पे लिख के आपको समझा देता हूँ। देखो अगर हम इसमें बात करें कि अप टू 14 इलेक्ट्रॉन, तो 14 इलेक्ट्रॉन तक भरे कैसे जाते हैं सर, तो ये भरा जाता है टू वन टू वन, इस तरीके से इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। अगर हम बात करें सर 14 से इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो इसको भरा जाता है वन टू टू वन। ये क्या है sir, pi two P X बराबर पाई टू पी वाई ये है सिग्मा टू पी जेड, ये है pi anti bonding two P X बराबर pi anti bonding two P Y, और ये है sigma anti bonding two P Z. ठीक है, क्लियर है क्या ये बात? चलिए, जबकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अगर 14 से ज़्यादा है ना, इलेक्ट्रॉन जो है ग्रेटर देन 14 है, तो आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा कि ये दोनों आपस में स्वैप हो जाते हैं। इसको हम बोलते हैं एसपी मिक्सिंग के कारण चेंज होना। एसपी मिक्सिंग पे अभी ज़्यादा नहीं आता, हम सवाल करने पे फोकस करते हैं कि सवाल किस तरीके से करेंगे। सर ये सुनिए ध्यान से, जनरली जब भी आपसे सवाल पूछेगा तो सबसे पहला आपसे सवाल ये पूछा जाएगा कि बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा। तो बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए आप क्या करेंगे sir, number of bonding electron minus number of anti bonding electron. BE का मतलब क्या है सर, एन का मतलब number of bonding electron, number of BMO electron मतलब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, ये क्या है सर, एन बी ई। ठीक है, एन ए बी ई का मतलब क्या है sir, number of number of ABMO electron, anti bonding molecular orbital के इलेक्ट्रॉन। ये फॉर्मूला होता है सर, सिंपल सा फॉर्मूला ये होता है। इनको हम टू से डिवाइड कर देंगे माइनस करके, ये आपको बना के क्या दे देगा, ये आपको बना के दे देगा बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर निकालने का मैं आपको सिंपल सा ट्रिक बता देता हूं। आप यहाँ पे लिख लो बॉन्ड ऑर्डर, है ना। बॉन्ड ऑर्डर की मैक्सिमम वैल्यू थ्री होती है, इसको पॉइंट फाइव कम करते जाओ तो थ्री के बाद टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव के बाद टू पॉइंट जीरो, टू पॉइंट जीरो के बाद वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव के बाद वन पॉइंट जीरो, इसके बाद पॉइंट फाइव, इसके बाद जीरो। इधर आप इलेक्ट्रॉन्स लिख लो, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो चौदह यहाँ पे भी लिख लो, यहाँ पे भी चौदह लिख लो। एक बार चौदह से कम करते जाओ, एक बार चौदह से बढ़ाते जाना। तो फोर्टीन से कम कितना हो जाएगा सर, थर्टीन, ट्वेल्व, इलेवन, टेन, फिर आपका नाइन, फिर एट। इधर आप क्या करेंगे सर, इसको बढ़ाते जाएंगे। तो बढ़ाते कैसे जाएंगे, चौदह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद सोलह, फिर सत्रह, फिर अट्ठारह, फिर उन्नीस, फिर बीस। फिर एक बात याद रखना, अगर कभी भी बॉन्ड ऑर्डर जीरो आया, कभी भी बॉन्ड ऑर्डर बराबर जीरो आया, बीओ बराबर जीरो, इसका मतलब मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट, इसका मतलब molecule does not exist, does not exist. ठीक है, ये बाकी चौदह इलेक्ट्रॉन के आसपास के, मतलब आठ से बीस इलेक्ट्रॉन का खेल ऐसे हो गया, और आठ इलेक्ट्रॉन तो तुम sigma one S, sigma anti bonding one S, sigma two S, sigma anti bonding two S में अपने आप ही भर लोगे। फिर पैरामैग्नेटिक डायामैग्नेटिक के लिए भी आरबीआई याद रखना, ये बड़ा ही तगड़ा आरबीआई है सर, जिसके लिए आपको कुछ नहीं बनाना, आपको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाना ही नहीं है सर, बनाना ही नहीं है, आप बिना बनाए आंसर करेंगे, यही तो सीखना है। इसकी बात करें पैरामैग्नेटिक डायामैग्नेटिक की, तो पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक की अगर हम बात करें तो ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई स्पीसीज पैरा है या डाया है वो कैसे पता करते हैं, नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन से, है ना। अगर इसके पास यूपीई है, अनपेड इलेक्ट्रॉन है, तो ये पैरामैग्नेटिक है, और अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो ये डायामैग्नेटिक है।
ठीक है, फिर से बोल दूं क्या बोला मैंने सर, यूपीई बोले तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक कैसे पता किया जाता है? तो ये पता किया जाता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से। किससे पता किया जाता है सर? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये पैरामैग्नेटिक है। Unpaired electron if yes, unpaired electron का आंसर आया यस तो आप बोलोगे कि ये पैरामैग्नेटिक है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का आंसर अगर आया नो तो ये डायामैग्नेटिक है, तब ये डायामैग्नेटिक है। ठीक है भाई, चलिए इसके बाद अगर हम आगे चर्चा करें, इसके बाद अगर हम आगे चर्चा करें कि पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक की, तो आप क्या करेंगे, total number of electron count कर लेंगे। ये भी एक आरबीआई, यहाँ पे भी हम हैशटैग आरबीआई लगाएंगे और सीधा आंसर कमेंट करेंगे, बाकी चीजें नहीं करना है सर। अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ, अगर total number of electron, total electron odd है, इसका मतलब स्पीसीज हमेशा पैरामैग्नेटिक होगी। इसका मतलब स्पीसीज कैसी होगी सर? पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक। और अगर कभी भी total electron, total number of electron even है, इसका मतलब स्पीसीज हमेशा कैसी होगी सर? डायामैग्नेटिक। लेकिन याद रखना दो ऐसे, दो ऐसे इवन नंबर हैं जहां पे भी स्पीसीज मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम में कॉम्प्लेक्सिटी के कारण पैरामैग्नेटिक आ जाएगी। और वो क्या क्या है सर? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर, अगर आपको total, total number of electron 10 and 16 है, 10 और 16 इलेक्ट्रॉन वाली स्पीसीज कैसी होती है सर? ये पैरामैग्नेटिक होती है। सीधा ऑक्सीजन कितने इलेक्ट्रॉन? 16, कैसा होगा? Paramagnetic. Boron total number of electron कितने? 10, कैसा होगा सर? पैरामैग्नेटिक। सीधा टिक करेंगे सर, इस पे दिमाग नहीं लगाएंगे। चलिए इसके बाद हम एक सवाल कर लेते हैं, कुछ एक आधा सवाल करते हैं सर। एक सवाल है ये कि the correct order of bond order of C2 negative, N2 2 negative, O2 2 negative is. कैसे निकालेंगे सर? कुछ नहीं करने का, total number of electron count कर लो। आप बोलोगे सर इसके पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं? आ, दो कार्बन के पास 12 माइनस दो तो 14 इलेक्ट्रॉन, इसके पास 14 और 2 16 इलेक्ट्रॉन, इसके पास 18, 16 और 2 18 इलेक्ट्रॉन। अच्छा सर 14 इलेक्ट्रॉन के लिए होता है 3.0, 16 के लिए हो जाएगा 2.0, 18 के लिए हो जाएगा 1.0। अब हमसे बॉन्ड ऑर्डर पूछा है, सीधा बॉन्ड ऑर्डर लिख दिया यार एक मिनट में। सबसे ज्यादा सी टू टू नेगेटिव का आंसर, आंसर बी। कितना टाइम लगा सर? 5 सेकेंड। JEE Main सवाल 5 सेकेंड आंसर, इससे ज्यादा टाइम लगा नहीं। एमओटी क्यों बनाएंगे सर, गधे थोड़ी है, पूरा एमओटी बना के सॉल्व करेंगे। ना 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 ना, वो नहीं करना है सर। कर सकते हैं, कुछ लोग करेंगे वैसे भी, बट हम ऐसे नहीं करेंगे सर, हम स्मार्टर वे से पढ़ेंगे। फिर अगर हम बात करें एक सवाल और, मैच, यहाँ पे लिस्ट 1 है, यहाँ पे लिस्ट 2 है, हमें क्या करना है, मॉलिक्यूल और उनका बॉन्ड ऑर्डर मैच करना है। कैसे करेंगे सर? तो हम इसको देखने भी नहीं जाएंगे पहले, तो पहले यहाँ पे देख लेते हैं इसके पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन, 20, 20 इलेक्ट्रॉन का मतलब ये जीरो हो गया सर।
ए का थ्री, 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 आंसर। आगे देखना ही नहीं है। बाकी मैं चेक कर लेता हूँ कि ये सही है या नहीं, बाकी मैं सबको मैच कर देता हूँ। इसके पास टोटल चौदह इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब बॉन्ड ऑर्डर इसका तीन हो जाएगा, बॉन्ड ऑर्डर इसका तीन। इसके पास टोटल अट्ठारह इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब इसका बॉन्ड ऑर्डर एक हो जाएगा, बॉन्ड ऑर्डर एक। इसके पास टोटल सोलह इलेक्ट्रॉन है, सोलह इलेक्ट्रॉन का मतलब बॉन्ड ऑर्डर दो हो जाएगा, बॉन्ड ऑर्डर दो। यही होना चाहिए आंसर मेरे हिसाब से। बाकी सभी का मैचिंग देख लो। डी का आ, अच्छा इसमें ऑप्शंस में कुछ गड़बड़ है। सी का क्या दे रखा है, सी का वन, डी का थ्री, अच्छा डी का टू होगा, है ना, वही मैं बोलूँ टाइपिंग में थोड़ा एरर हो सकता है, बट ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया, यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा सर। ऐसा ऑप्शन मिलेगा उसको टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। JEE Main दो हज़ार इक्कीस का सवाल सच में है सर सवाल, तुम्हें लग रहा होगा कि मजाक है, बट नहीं सर, ये सच में सवाल है। फिर आज हम लास्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं सर। सेशन थोड़ा सा लंबा है क्योंकि chemical bonding चैप्टर ही अपने में लंबा है, बट ठीक है, ये 90 मिनट का अगर आप ये पूरा सेशन देखते हैं तो I can assure you कि आप पहले जितने नंबर स्कोर कर रहे थे उससे डेफिनेटली 10 से 12 नंबर ज़्यादा स्कोर करेंगे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, क्योंकि chemical bonding का वेटेज इतना होता है। हाँ, इसके साथ थोड़ी प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी, स्ट्रक्चर वगैरह बनाने की प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी सर। ये क्विक रिवीजन है जिसमें हम ये देख रहे हैं कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। आगे बात करते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बात करें तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कौन करता है सर? तो सीधा याद रखना, सताया हुआ हाइड्रोजन, सताया गया, सताया हुआ हाइड्रोजन। जो हाइड्रोजन टॉर्चर होगा वही एच बॉन्डिंग करेगा। सताया हुआ हाइड्रोजन कहां मिलेगा सर? तो ऐसा हाइड्रोजन जो या तो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फ्लोरीन से डायरेक्टली अटैच्ड हो, और उसके सामने अगर फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन मिले, मतलब फोन से सैंडविच हो, फोन बोले तो फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, इनसे जो सैंडविच्ड ऑक्सीजन है यही एच बॉन्डिंग करता है। एच बॉन्डिंग की अगर हम बात करें तो एच बॉन्डिंग हमें दो टाइप के देखने को मिलते हैं, एक तो होगा इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग और दूसरा इंट्रामॉलिक्यूलर। इंटरमॉलिक्यूलर का मतलब है दो मॉलिक्यूल के बीच, दो और मोर मॉलिक्यूल के बीच। इंट्रामॉलिक्यूलर का मतलब होगा विद इन अ मॉलिक्यूल। फिर अगर हम बात करिए किन किन चीजों को इफेक्ट करेंगे, तो अगर कभी भी इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग होगी तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज कर जाएगा, विस्कोसिटी इंक्रीज कर जाएगी, मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज कर जाएगी। अगर कभी इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग हो तो उस केस में बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज करेगा, मेल्टिंग पॉइंट मतलब डिक्रीज क्या कम होगा इस वाले के कंपैरिजन में, और उस केस में मेल्टिंग पॉइंट भी कम होगा सर। नॉर्मली क्वेश्चन जो आता है एच बॉन्डिंग से वो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट से आता है। बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट की अगर हम चर्चा करें तो बॉइलिंग पॉइंट या मेल्टिंग पॉइंट दो तीन बातों पर डिपेंड करती है ना। मेन क्वेश्चन इसी का होगा सर। तो बॉइलिंग पॉइंट हो या मेल्टिंग पॉइंट हो, दो बातों पर डिपेंड करती है। सबसे पहला मास और दूसरा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। मास ज्यादा तो बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा तो भी बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा। अब तवज्जो है ना एक्सपेरिमेंटल डेटा पे हम देते हैं, यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल डेटा काम आता है। जैसे हमसे मान लो पूछे सवाल में कि the correct order of boiling point, इनके बॉइलिंग पॉइंट का करेक्ट ऑर्डर क्या है, तो आप बोलोगे सर इसका मास तो सबसे ज्यादा, अगर मास से जीता है तो ये जीतेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से जीता है तो ये जीतेगा, क्योंकि यहाँ पे एच बॉन्डिंग हो रही है।
लेकिन हम दोनों पे ही नहीं चलते, हम बीच वाले इफेक्ट को देखेंगे और हम एक्चुअली डेटा पे देखेंगे तो डेटा पे हमें देखने को मिलता है कि H2O का सबसे ज्यादा, फिर H2TE का, फिर H2SE का, फिर H2S का, ये ऑर्डर होता है आपके किसका, बॉइलिंग पॉइंट का। इसी तरीके से मैं आपको कुछ होमवर्क दे रहा हूं, ये होमवर्क आपको खोज के कर लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला boiling point order of, boiling point order of H2 वाला तो हो गया, तो NH3, AsH3 या NH3, PH3, AsH3 and SbH3। फिर boiling point order of H, HF, HCl, HBr and HI। फिर melting point order of, melting point order of पहला, ये सभी होमवर्क आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं कि किसका क्या ऑर्डर होगा सर। बीपी बोल के बॉइलिंग पॉइंट, एमपी बोल के मेल्टिंग पॉइंट। पहला यही वाला sir H2O, H2S, H2SE और H2TE, ठीक है। इसमें बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट दोनों बताना है, इसका केवल मेल्टिंग पॉइंट बताना है क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट मैंने बता दिया। तो एक सवाल करते हैं, फिर इसी के साथ आज का सेशन एंड करेंगे सर। ये सवाल क्या है, the correct order of increasing intermolecular hydrogen bond strength. अब इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड स्ट्रेंथ पे दो मिनट और बता दूं, सुनिए। इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड की अगर हम बात करें तो ये किस पे किस पे डिपेंड करता है, तो स्ट्रेंथ जो है वो दो बातों पे डिपेंड करता है सर, है ना। सबसे पहला है sir number of H bond, number of hydrogen bond जो बनाया जाता है, और फिर और दूसरा है सर डेल्टा ई एन। किसका डेल्टा ई एन? सताए हुए हाइड्रोजन का, सताया हुआ hydrogen. Number of H bond का सीधा मतलब है जिस मॉलिक्यूल में ज्यादा एच बॉन्ड बनेंगे वहां एच बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी सर। सताया हुआ हाइड्रोजन का मतलब यह है कि जैसे मान लो एक बार ही मैंने क्या किया, ये हाइड्रोजन है ना सर, यस सर, इसको एक बार हमने अटैच किया फ्लोरीन से, एक बार इस हाइड्रोजन को अटैच किया ऑक्सीजन से, एक बार इस हाइड्रोजन को हमने अटैच किया नाइट्रोजन से। तो आपसे पूछा जाएगा सताया हुआ हाइड्रोजन इसमें से कौन ज्यादा है, बताओ। इसको मैंने बोला वन, इसको बोला टू, इसको बोला थ्री। तो आप बोलोगे सर सबसे ज्यादा सताया हुआ हाइड्रोजन जो है वो वन है, उसके बाद टू है, उसके बाद थ्री। तो ये ज्यादा अच्छा एच बॉन्डिंग करेगा, ज्यादा सताया हुआ एच हाइड्रोजन ज्यादा अच्छा एच बॉन्डिंग करेगा। खैर यहाँ पे देख लेते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ, इसमें H C N, H C N, फिर C H four, C H four. तो आपको पता है सर सी एच फोर में तो एच बॉन्डिंग होता ही नहीं है, तो ये सबसे पीछे आना चाहिए, यस और नो? Yes sir. H C N की बात करें तो एच सी एन में भी एच बॉन्ड नहीं होगा क्योंकि हाइड्रोजन यहाँ कार्बन से जुड़ा है, नाइट्रोजन से नहीं जुड़ा है, तो इसमें भी एच बॉन्डिंग नहीं होना चाहिए सर, है ना, ठीक है। अब अगर हम इसमें बात करें एच टू और एन एच थ्री में कौन जीतेगा, तो ऑब्वियसली एच टू ओ जीतेगा क्योंकि यहाँ पे क्या है सर, ये वाला भी ज्यादा होता है, ये भी ज्यादा होता है, तो एच टू ओ सबसे आगे होना चाहिए अगर एच टू ओ कहीं पे है। एच टू ओ कहाँ पे है सर, इसमें ये ऑप्शन ऐसे ही गलत हो गया, एन एच थ्री से ज्यादा स्ट्रेंथ एच टू ओ की एच बॉन्डिंग की है, तो ये ऑप्शन सरासर गलत हो गया।
इसकी अगर हम बात करें तो इन दोनों में से ये ज़्यादा सताया हुआ हाइड्रोजन है इसके कंपैरिजन में, तो ये वाला ऑर्डर सही है। यहाँ पे एच बॉन्डिंग हो रही है सर, यहाँ पे एच बॉन्डिंग हो रही है, यहाँ पे एच बॉन्डिंग, मतलब एच बॉन्डिंग तो नहीं होगी बट हाँ ये पोलर मॉलिक्यूल है थोड़ा सा, और ये तो टोटली नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, तो ये सही ऑर्डर हो गया एच बॉन्डिंग का। वैसे हर जगह एच बॉन्डिंग यहाँ पे हो भी नहीं रही है, बट ये हमें एच बॉन्डिंग के जगह बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करता तो भी सही था, तो दैट इज द आंसर। चलिए अब मैं समझता हूं कि भैया आपके दिमाग का जो बॉडी है ये थोड़ी सी बॉडी बढ़ गई होगी। और देखो बात बॉडी बढ़ाने की नहीं है सर, बात तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस लाने की कि तुम सवाल कर सकते हो कि नहीं। कुछ कुछ ट्रिक्स मैंने इसी के लिए दिया, कुछ कुछ चीज़ें जैसे आरबीआई वगैरह मैंने आपको क्यों दिया, ये दिखाने के लिए कि अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप JEE Main में फोड़ के आएंगे, है ना। तो थोड़ी सी बॉडी ब्रेन की बन गई है, वजन उठाते उठाते 24 किलो उठाया था, अगले सेशन अगर करेंगे तो उससे ज़्यादा वजन उठाएंगे। That's all we have in today's class. अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो इसको अच्छे से पढ़िए। और साथ ही साथ दो बातें, ये सेशन इसकी गारंटी नहीं लेता कि आपके JEE Main पे बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। दिस इज ओनली एक सप्लीमेंट्री चीज़ है sir, it will help you. मेहनत आपको करनी है भाई, मेहनत करोगे, अभी भी 2 महीना बहुत अच्छा टाइम है जिसमें आप जेईई में फोड़ सकते हो sir. 2 months is a hell lot of time अगर आप पूरा डेडिकेटेड होकर पढ़ाई करते हो तो। प्लीज़ हर डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को दूर कर ले, अच्छे से पढ़ाई करें। Bye bye, take care, that's all from my side. मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में। Bye bye, all the best.